So beautiful, so elegant, just looking like a wow. तुमको लगता होगा यार बड़े हो जाएंगे तो आईआईटी आईआईटी क्लियर कर लेंगे, फिर उसके बाद तो बच्चा नहीं लाइफ जिएंगे। मत हो रहे बड़े, मत हो बड़े, छोटे ही रहो तुम लोग तो अब भी मस्त लाइफ जी रहे हो। जब बड़े हो जाओगे तो लग जाएगी बाबू भैया, मैं तुमको बता रहा हूँ, फिर बाद में बोलना मत सर ने वार्न नहीं किया था। हर्षद मेहता को उसका भाई बोलता है कि भाई तेरा शनि भारी है, तू इतनी बड़ी रिस्क मत ले। तो बोलता है जिसकी जेब में मनी होता है उसे कोई शनि हार्म नहीं कर सकता। तो भाई तुम्हारी जेब में मनी होना चाहिए। Okay, so hi guys, what's up and welcome back to आपका अपना YouTube channel Vedantu JEE Made Ejee 2.0। तो आज मैं आप लोगों के साथ में स्टार्ट करने वाला हूं एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है aldehyde, ketones and carboxylic acid. तो मेरे प्यारे बच्चों, बिना देर करे आओ हम टूट पड़े इस चैप्टर की वाट लगाने के लिए। तो गाइस, भले ही aldehyde हो, Ketones हो या कार्बोक्सिलिक एसिड हो, इन तीनों के अंदर आपको C double bond O functional group, यानी आपका कार्बोक्सिलिक फंक्शनल ग्रुप, आपका कार्बोक्सिल ग्रुप कॉमन देखने को मिलेगा। भाई सीधी सी बात है, अगर आप इस ग्रुप के अंदर एक तरफ हाइड्रोजन और एक तरफ आर लगा दोगे तो ये बन जाएगा आपका aldehyde. ये देखो, अगर आप इसमें दोनों जगह आर लगा दोगे तो ये बन जाएगा ketone. ये देखो, अगर आप इसमें एक जगह आर और एक जगह OH लगा दोगे तो ये बन जाएगा आपका कार्बोक्सिलिक एसिड। देखो, अगर आप यहां पर आर लगा दोगे और यहां पर X लगा दोगे तो ये बन जाएगा acyl halide. Now it is a very important point कि कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर जब हम लोग वेरिएशन करेंगे, यानी जब आप आपके कार्बोक्सिलिक एसिड में से OH हटाकर X जोड़ दोगे तो वो बन जाएगा असाइल हैलाइड। सिमिलरली आप आपके कार्बोक्सिलिक एसिड में से OH हटाकर अगर NH2 जोड़ दोगे तो ये बन जाएगा अमाइड। अगर आप आपके कार्बोक्सिलिक एसिड में से OH हटाकर OR लगा दोगे तो ये बन जाएगा आपका ईस्टर। अगर आप आपके कार्बोक्सिलिक एसिड में से केवल H हटा दोगे तो R C O O तो रहेगा और आप इसमें R C double bond O जोड़ दोगे तो ये बन जाएगा आपका एसिड एनहाइड्राइड। तो गाइज यहां पर आप एक बात देखो कि कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ साथ यहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड डेरिवेटिव्स भी हम लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा, अब अगर हम बात करें कि ये जो कार्बोक्सिलिक एसिड्स वाले जो ग्रुप्स हैं या aldehydes हैं या जो Ketones हैं, ये हमारे क्या काम के हैं, तो आप देखो जैसे आपके सामने ये वाला जो मॉलिक्यूल है, इसमें आप क्लियरली देख रहे हो कि एक aldehyde ग्रुप अटैच्ड है आपके बेंजीन रिंग से, तो यहां पर टेक्निकली ये एक aldehyde ग्रुप हो गया। तो इस मॉलिक्यूल में जिसमें बेंजीन रिंग के ऊपर C H O, O C H three O H, इसको बोलते हैं वेनिलिन। ये वेनिला फ्लेवर।
ये वेनिला फ्लेवर जो होता है उसके अंदर पाया जाता है। आई बात समझ में? वहीं पर आप देखो बेंजीन रिंग के ऊपर सी एच ओ, ये हमने अल्कोहल फिनॉल ईथर में भी देखा था। सेलिसल्डिहाइड, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपाउंड है। इनफैक्ट अगर यहाँ पर आप सी ओ ओ एच कर दोगे तो ये बन जाएगा सैलिसिलिक एसिड, और सैलिसिलिक एसिड जो होता है वो आगे चल के एस्पिरिन नाम की दवाई बनाने के काम में आता है। This is also very important. Then आप इस मॉलिक्यूल को देखो, इसमें बेंजीन रिंग से एक एलिफेटिक चेन के अंदर सी एच ओ कनेक्टेड है। ये कहता है सिन्नामल्डिहाइड। सिन्नामल्डिहाइड बोले तो सिन्नामोन, दालचीनी का फ्लेवर, वो आपको इससे देखने को मिलेगा। तो चलिए गाइस, अब हम लोग सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं हमारे स्ट्रक्चर की कार्बोनाइल ग्रुप के, और देखेंगे कि aldehyde Ketones में किस तरीके से काम करता है। आप सभी लोग जानते हो कि यहाँ पर कार्बन है, कार्बन के पास में यहाँ पर दो बॉन्ड खाली हैं और ये डबल बॉन्ड ऑक्सीजन से कनेक्टेड है। That is your carbonyl group. Now guys, आप सभी लोग ये बात समझो कि यहाँ पर आपके कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 है, और जब आपके कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 होता है, जब आपके कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 होता है तो उसके वन एस में तो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसके टू एस में एक इलेक्ट्रॉन होता है और उसके टू पी में एक, एक और एक इलेक्ट्रॉन होता है। लेकिन हाइब्रिडाइजेशन में केवल ये तीन ही ऑर्बिटल आगे जाते हैं, sp2, sp2 और sp2 बनाने के लिए, और एक p ऑर्बिटल आपका 2pz अनहाइब्रिडाइज्ड रह जाता है। This is your unhybridised p structure. तो यहां पर जब आप देखोगे तो यहां पर आपके कार्बन के पास में आपको एक sp2 इधर दिखता है, एक sp2 इधर दिखता है और एक sp2 इधर दिखता है। ये भी sp2 है, ये भी sp2 है और ये भी sp2 ही है। और जब आप आपके ऑक्सीजन को यहाँ पर देखोगे तो भाई ऑक्सीजन का तो ये लेट से पी ऑर्बिटल इस तरीके से ओवरलैप कर जाएगा, तो यहाँ पर एक सिग्मा बॉन्ड बन गया। अब आपके कार्बन का ये वाला अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल देखो, ये ऐसा बैठा हुआ है और ये ऑक्सीजन का एक पी ऑर्बिटल आ गया टू पी जेड। तो ये कार्बन का पी ऑर्बिटल ऑक्सीजन के पी ऑर्बिटल के साथ में साइड वाइज ओवरलैपिंग करके पी पाई पी पाई बॉन्ड बना लेता है, पी पाई पी पाई बॉन्ड बना लेता है। और इस तरीके से आपका कार्बोनिल स्ट्रक्चर आपको डबल बॉन्ड बनाता हुआ दिखता है, जिसमें पहला बॉन्ड तो सिग्मा बॉन्ड ये रहा और दूसरा बॉन्ड पाई बॉन्ड ये रहा। क्या मेरे बच्चों तुमको ये बात समझ में आई? क्योंकि यहाँ पर कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 है, इसकी ज्योमेट्री ट्राइगोनल प्लेनर दिखाई देगी, Geometry will be trigonal planar. और क्योंकि ज्योमेट्री ट्राइगोनल प्लेनर है, आप यहाँ पर इनके बीच का जो बॉन्ड एंगल देखेंगे वो केवल और केवल 120 डिग्रीज, 120 डिग्रीज का ही दिखाई देगा। आई बात समझ में मेरे प्यारे बच्चों? अच्छा, एक और इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताता हूं। ये जो आपका कार्बोनिल ग्रुप है, ये आप यहां पर देखोगे कि यहां पर ऑक्सीजन बीइंग मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव इस कार्बन के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर विड्रॉ कर लेगा, और जब ये कार्बन के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर विड्रॉ कर लेगा तो यहां पर इसके बाद में एक लोन पेयर एक्स्ट्रा आ जाएगा, जिससे ये हो जाएगा नेगेटिव, ये हो जाएगा positive. Now this makes this carbonyl group very reactive. क्यों? क्योंकि यहां पर आप देख पा रहे हो कि oxygen is a becoming a lone pair donor, और क्योंकि ये लोन पेयर डोनर है ये लुईस बेस की तरह बिहेव करने लगेगा, ये एक न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करने लगेगा। वहीं पर अगर मैं इस कार्बन की बात करूं तो भाई ये लोन पेयर एक्सेप्ट करने की कोशिश करेगा, यानी भिखारी बन गया तो भिखारी बन जाते हैं लुईस एसिड, और क्योंकि ये पॉजिटिवली चार्ज है ये एक इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीशीज इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करेगा। तो बड़े डायनेमिक नेचर के हो जाएंगे ये, और ये इनको बहुत ज्यादा रिएक्टिव बनाता है। This makes them very reactive. क्या ये बात समझ में आ रही है? ठीक है बच्चों, आगे बढ़े। चलिए अब हम लोग यहाँ पर बात करेंगे प्रिपरेशन ऑफ Aldehydes की। तो गाइस Aldehydes की जो हम लोगों के पास में प्रिपरेशन है उसमें सबसे पहली केमिकल रिएक्शन आती है Rosenmund reaction. Guys Rosenmund reaction acyl chloride से होती है। यहां पर आप एक बेंजोइल क्लोराइड लेंगे जिसमें बेंजीन रिंग के ऊपर C double bond O C L होगा, in presence of hydrogen and in presence of palladium and B A S O four. जब आप इसका ट्रीटमेंट करेंगे तो यहां पर क्या होगा, एक हाइड्रोजन इस कार्बन पर अटैक करके इसको सी एच ओ में कन्वर्ट कर देगा और एक हाइड्रोजन इस क्लोरीन को लेकर केमिकल रिएक्शन से एच सी एल बन के बाहर हो जाएगा। तो this has how you will get benzaldehyde. बहुत इजी केमिकल रिएक्शन। अगली केमिकल रिएक्शन नाइट्राइल्स और ईस्टर्स से होती है। नाइट्राइल्स जैसा कि आप लोग सब जानते हैं are the C N group and esters आप सभी लोग जानते हैं ईस्टर्स क्या होते हैं। Esters is R C O O R group. Esters क्या होते हैं, R C double bond O O R groups. तो यहां पर सबसे पहली रिएक्शन जो मेरे पास में आ रही है, एक नेम रिएक्शन आ रही है जिसका नाम है स्टीफन रिएक्शन। स्टीफन रिएक्शन के अंदर आप एक आर सी एन यानी आपके नाइट्राइल को लेते हैं, उसका ट्रीटमेंट स्टेनस क्लोराइड और एच सी एल के साथ करते हैं। किसके साथ करते हैं? स्टेनस क्लोराइड और एच सी एल के साथ। Now guys these are very good reducing agent. ये क्या होते हैं? They are very good reducing agent. तो रिड्यूसिंग एजेंट होने के मतलब है कि यहां पर they will add hydrogen.
यहाँ पर हाइड्रोजन ऐड हो जाएगा। तो एक हाइड्रोजन इस कार्बन से और एक हाइड्रोजन इस नाइट्रोजन से अटैच हो जाएगा, तो यहाँ पर ये हो जाएगा आर सी एच और इस नाइट्रोजन से भी जुड़ जाएगा एच, तो ये बन गया आपका इमाइन, यानी R C H double bond N H is called as imine. और जब आप इस इमाइन का ट्रीटमेंट वाटर के साथ करते हो, कैसे वाटर के साथ, एसिडिक वाटर के साथ, तो यहाँ पर क्या होगा, वाटर का ओ जाकर इस कार्बन पर अटैक करेगा और ये दो हाइड्रोजन इस नाइट्रोजन पर अटैच करेंगे। तो यहां से आपके दो नाइट्रोज हाइड्रोजन इस एक हाइड्रोजन के साथ मिलकर एन एच थ्री बनाकर बाहर उड़ जाएंगे और ये आर सी एच तो ये रहा और ये वाला ऑक्सीजन इससे अटैच हो गया, तो ये आपका aldehyde बन गया। लेकिन गाइस स्टीफन रिएक्शन के अंदर ये जो है ना थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ता है, महंगा है, तो क्या करें, तो एक और बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट हमने इस्तेमाल किया जिसका नाम है डाइबल एच। डाइबल एच एक बहुत फ्रीक्वेंटली पूछा जाने वाला, जिसको कहना चाहिए वेरी फ्रीक्वेंटली आस्क्ड कंपाउंड है, और ये रिएक्शन के अंदर बहुत अच्छी इन्वॉल्वमेंट शो करता है और बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है। तो डाइबल का फुल फॉर्म क्या है sir? D stands for di, I stands for iso, B stands for butyl, A stands for aluminium and H stands for hydride. तो di isobutyl aluminium hydride, this is DIBAL. जब ये डाइबल का आप इस्तेमाल करोगे तो ये भी आप लोगों को इमाइन बनाकर देगा। कैसे देखो, आपने यहाँ पर डाइबल डाला, डाइबल ने एच टू ऐड करा, एक हाइड्रोजन इसमें, एक हाइड्रोजन इसमें, ये बन गया आपका इमाइन। और जब आप इमाइन का ट्रीटमेंट वही अपने वाटर के साथ करोगे in presence of acidic medium, तो वही ये ऑक्सीजन इस पर अटैच करके सी एच ओ बन जाएगा और ये दो हाइड्रोजन एन एच के साथ कंबाइन होकर अमोनिया गैस बन के बाहर उड़ जाएंगे। Very easy, very simple, very crisp. ठीक है, अब यहां पर एक इंटरेस्टिंग बात है कि ये जो डाइबल है, it do not add hydrogen to double bond. यहां पर हम लिखेंगे that DIBAL is very specific, DIBAL H is very specific, that is do not show reactivity, it do not show reaction with carbon carbon double bond, it shows only reaction with your nitrile group. ये केवल और केवल नाइट्राइल ग्रुप के साथ ही रिएक्टिविटी शो करेगा। तो जैसे आप इस कंपाउंड में देखो, यहाँ पर एक डबल बॉन्ड है और ये सी एन है। अब भाई डाइबल एच है, तुमको लगता होगा सर हाइड्रोजन जुड़ेगा तो यहाँ पर एडिशन रिएक्शन हो सकती है, तो बहुत सारे बच्चे सोचेंगे कि एक हाइड्रोजन इस पर जोड़ दो, एक हाइड्रोजन इस पर जोड़ दो और इनको C H two C H two बनाकर सिंगल बॉन्ड कर दो। ना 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 मुन्ना ना, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा।
ऐसा कदापि नहीं होगा। यहां पर जो हाइड्रोजन ऐड होगा वो इस कार्बन और इस नाइट्रोजन पर ही होगा और यहां पर आपको इमाइन ही मिलेगा। और जब आप इस इमाइन का ट्रीटमेंट एसिडिक वाटर के साथ करेंगे तो एज यूजुअल O इस कार्बन पर, H2 इस नाइट्रोजन पर, अमोनिया गैस बन के बाहर और ये आपका aldehyde बन के तैयार। आई बात समझ में? सिमिलरली अब अगर आपने यहाँ पर एक ईस्टर ले लिया, let's take an ester, double H और वाटर का इस्तेमाल करेंगे तो गाइज ये ऐसा टूट जाएगा, ester will be broken like this. तो डाइबल एच यहाँ पर H2 ऐड करेगा तो एक हाइड्रोजन इससे कनेक्ट करके C two H five O H बन के बाहर हो जाएगा और दूसरा हाइड्रोजन इस कार्बन से अटैच करके C H three C H two whole nine C double bond O, यहां तक तो एज इट इज है। और ये H जो इस हाइड्रोजन ने दिया था इसको, ये वाला, ये ये इससे अटैच हो गया और ये आपका बन गया एक aldehyde. This is how you will get aldehyde. चलिए अगली chemical reaction is from hydrocarbon. Hydrocarbon में भी मिथाइल बेंजीन, मिथाइल बेंजीन बोले तो आपका टॉलवीन चाचा। तो जब आप टॉलवीन का यानी मिथाइल बेंजीन का ऑक्सीडेशन करेंगे तो क्या होगा? तो यहां पर सबसे पहले एक और नेम रिएक्शन आ रही है जिसका नाम है ईटार्ड रिएक्शन। बेटा जितनी भी नेम रिएक्शन आ रही है सभी की बहुत इंपॉर्टेंस है, सभी को बहुत अच्छे तरीके से नोट करके रखना आ सकती है जेई में। मैं बता रहा हूं बिल्कुल हल्के में लेने की कोई भी गलती ना करे, ठीक है। चलो तो ईटार्ड रिएक्शन यानी आपने यहां पर टॉलवीन का रिएक्शन क्रोमाइल क्लोराइड के साथ करा, C R O two C L two. जैसे आपने एक non polar solvent carbon disulphide में इसको डाला, यहां पर C R O two C L two इस तरीके से इसके साथ में कनेक्ट हो गया, यानी बेंजीन रिंग के ऊपर से यहां से दो हाइड्रोजन हट गए, केवल एक ही हाइड्रोजन बचा, तो ये C H three C H में कन्वर्ट हो गया और ये complex O C R O H C L two O C R O H C L two इस पर कनेक्ट हो गया, ये बन गया आपका क्रोमियम कॉम्प्लेक्स। और जब ये क्रोमियम कॉम्प्लेक्स को आप एसिडिक वाटर के साथ ट्रीट करोगे तो एज यूजुअल एसिडिक वाटर का ऑक्सीजन जाकर इस कार्बन पर अटैक करेगा और इसको बना देगा सी एच ओ, और ये दो हाइड्रोजन में से एक इसके साथ और एक इसके साथ कनेक्ट करके बाय प्रोडक्ट बाहर निकाल देगा, which is of no use, हमारे लिए कोई काम का यूज नहीं है। तो ईटार्ड रिएक्शन में क्रोमाइल कॉम्प्लेक्स का इस्तेमाल किया गया, क्रोमियल क्रोमाइल क्लोराइड का इस्तेमाल किया गया टू मेक क्रोमियम कॉम्प्लेक्स, ठीक है। नाउ आफ्टर ईटार्ड रिएक्शन हम यहां पर बात करेंगे क्रोमिक ऑक्साइड की, यूज ऑफ क्रोमिक ऑक्साइड। अब ये ईटार्ड रिएक्शन नहीं है, ध्यान रखना, ये एक जनरल रिएक्शन हो गई। आपने टॉलवीन के आगे क्रोमिक ऑक्साइड CrO3 डाला और एसिडिक एनहाइड्राइड डाल दिया।
एसेटिक एनहाइड्राइड डाल दिया 273 से 283 केल्विन पर, तो यहां पर क्या होगा, ये इस तरीके से टूट जाएगा, इसमें से एक इस कार्बन पर और दूसरा भी इस कार्बन पर अटैक करेगा। आई बात समझ में? तो यहां पर क्या होगा, इस कार्बन से एक C double bond O C H three group और C double bond O C H three group ऐसे अटैच हो जाएगा, यानी दो एसेटेट ग्रुप जुड़ जाएंगे, तो इसको बोलेंगे बेंजाइलिडीन डाई एसीटेट, क्योंकि एक एसीटेट ऊपर एक एसीटेट नीचे जुड़ गया। और एसिडिक वाटर की प्रेजेंस में फिर ये ऑक्सीजन जाकर इस पर कनेक्ट करेगा, बेंजल्डिहाइड बना देगा। एक हाइड्रोजन इस पर तो C H three C O O H बना देगा, और एक हाइड्रोजन इस पर तो ये भी C H three C O O H बना देगा। तो यहाँ से आपके दो C H three C O O H बाहर हो जाएंगे और एक ऑक्सीजन इस पर अटैच होकर आपका यहाँ पर बेंजल्डिहाइड बना देगा। बहुत इजी केमिकल रिएक्शन है, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। नाउ रिएक्शन नंबर टू जो कि मेथड ऑफ प्रिपरेशन में by side chain chlorination. Now guys this side chain chlorination मैंने आप लोगों को ऑलरेडी पिछले चैप्टर में भी सिखाई थी। मैंने कहा था जब आप आपके इस टॉल्वीन का क्लोरीन और एच सी एच न्यू की प्रेजेंस में ट्रीटमेंट करेंगे तो ये क्लोरीन यहां से एक एच सी एल निकालकर बाहर हो जाएगा और यहां पर खुद जुड़ जाएगा। फिर उसके बाद में एक क्लोरीन यहां से दूसरा हाइड्रोजन बाहर निकालेगा तो यहां पर सी एच बच जाएगा और सी एल टू हो जाएगा। तो यहां पर आपको मिलेगा बेंजल क्लोराइड। और अब इस बेंजल क्लोराइड को जब आप वाटर के साथ ट्रीट करेंगे एट 373 केल्विन, तो अगेन ये दो हाइड्रोजन ये दो क्लोरीन लेकर टू एच सी एल बन के बाहर और ये एक ऑक्सीजन इस कार्बन पर कनेक्ट होकर बना लेगा बेंजल्डिहाइड। लेकिन अगर मैं अगली केमिकल रिएक्शन की तरफ चलूं तो उसका नाम है गेटरमैन कॉच रिएक्शन, जो कि एक नेम रिएक्शन है and it is very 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 important. ठीक है बच्चों, तो यहां पर आपके पास में एक बेंजीन है। बेंजीन का ट्रीटमेंट आपने कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ किया in presence of HCl and a Lewis acid and a Lewis acid. तो यहां से ये लुईस एसिड सबसे पहले इस हाइड्रोजन को यहां से बाहर निकालेगा, तो ये हाइड्रोजन यहां पर आपको दिखाई देने लग रहा है। अब ये हाइड्रोजन की जगह पर यहां पर CO जोड़ दो, तो C और O तो जुड़ गया और ये हाइड्रोजन इससे कनेक्ट हो गया, तो ये बन गया आपका बेंजल्डिहाइड। एक बहुत ज्यादा वीक लुईस बेस की तरह काम करता है कार्बन मोनोऑक्साइड, लेकिन उसके बाद भी उसने इसके साथ रिएक्शन, क्योंकि यहां पर आपने लुईस एसिड का यूज किया है। क्या ये बात समझ में आ रही है हमारा देशवासियों? बहुत बढ़िया। चलिए अब Ketones की प्रिपरेशन की तरफ चलते हैं। पहली प्रिपरेशन है असाइल क्लोराइड से, सुनना ध्यान से। यहां पर सबसे पहले मुझे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का ट्रीटमेंट कैडमियम क्लोराइड के साथ करना पड़ेगा। तो यहां से दो अल्काइल ग्रुप एक कैडमियम के साथ आर टू सी डी बन गए, बन गए, कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत। अब यहां पर बचे हुए two moles of M G X, two moles of M G X ये रहे, और ये दो क्लोरीन में से एक क्लोरीन इससे और दूसरा क्लोरीन दूसरे से जुड़ जाएगा, तो two M G X C L बाहर हो गया, इसको बाहर ही रहने दो। अब आप यहां पर ले लो आपका असाइल क्लोराइड और इसका ट्रीटमेंट आर टू सी डी के साथ कर दो। तो यहां पर क्या होगा, ये दो क्लोरीन ये कैडमियम लेकर C D C L two बाहर हो जाएगा और ये दो अल्काइल ग्रुप यहां पर कार्बन से कनेक्ट हो जाएंगे। तो यहां पर बन जाएगा R dash C double bond O R, that is your ketone. ये बन गया मेरे लाडले बच्चों तुम्हारा बहुत प्यारा सा ketone. कोई प्रॉब्लम? अगली method of preparation is again from nitrile. Now इसके अंदर क्या करना है आपको, यहाँ पर एक नाइट्राइल लेना है इस तरीके से सी ट्रिपल बॉन्ड एन, उसका ट्रीटमेंट वापस से ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ करना है, उसका ट्रीटमेंट वापस से ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ करना है। तो यहाँ पर ये वाला कार्बन इस कार्बन से अटैच हो जाएगा और ये वाला मैग्नीशियम इस नाइट्रोजन से कनेक्ट हो जाएगा in presence of dry ether. तो बन जाएगा C H three C H two C N M G B R C six H five. और जब आप इसका एसिडिक वाटर के साथ ट्रीटमेंट करेंगे तो ये पूरा का पूरा मॉलिक्यूल बाहर हो जाएगा और ये वाला ऑक्सीजन इस कार्बन से अटैच होकर आपको यहाँ पर दिखने लगेगा। तो ये बन जाएगा C two H five C double bond O C six H five, आपका ketone बनके तैयार है। फिर अगर हम बात करें फ्रॉम बेंजीन और सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन, तो यहाँ पर आप अगेन एक बेंजीन लेंगे C H three C double bond O C L, यानी आप यहाँ पर एक असाइल हेलाइड लेंगे और उसका ट्रीटमेंट एक लुईस एसिड के साथ करेंगे। तो लुईस एसिड इसको हेट्रोलिटिकली तोड़ के अपने साथ ले जाएगा, R C double bond O यहाँ पर खाली रह जाएगा। तो ये R C double bond O इस बेंजीन पर अटैच करके R C double bond O benzene बना देगा और ये भी बन जाएगा आपका एक प्यारे प्यारे टाइप का। क्लियर हो गया?
कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? ठीक से जरा इसको देख लो, अगर कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप इन रिएक्शंस के बारे में मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अब गाइज हम लोग बात करेंगे यहाँ पर फिजिकल प्रॉपर्टीज की। गाइज मीथेनल रूम टेम्परेचर पे गैस होता है, लेकिन एक बड़ा कार्बन अगर आ जाए, यानी मीथेनल में एक कार्बन है, लेकिन अगर इथेनल में दो कार्बन आ जाए तो वो गैस की जगह वोलेटाइल लिक्विड हो जाता है, यानी मेल्टिंग पॉइंट आपको क्लियरली बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन अगर आप इससे बड़े aldehyde या Ketones की बात करेंगे तो वो या तो अच्छे लिक्विड होंगे, वोलेटाइल लिक्विड नहीं होंगे कि आपने बाहर निकाला और भाप बन के उड़ गए, लिक्विड होंगे, थोड़ी लंबा और हायर बॉइलिंग पॉइंट होगा, जल्दी से बॉइल नहीं होंगे, और या तो सॉलिड होंगे रूम टेम्परेचर। बोथ अगर हम बात करें बॉइलिंग पॉइंट की तो aldehyde एंड Ketones का बॉइलिंग पॉइंट दूसरे हाइड्रोकार्बन और ईथर जिनका मास उनके साथ में कंपेरेबल है उससे ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि aldehyde हो या ketone हो, इनके अंदर आपने ये C double bond O group देखा है, इसमें ये पार्शियल पॉजिटिव ये पार्शियल नेगेटिव, तो ये डायपोल डायपोल इंटरेक्शन करने के काबिल है। तो क्योंकि ये डायपोल डायपोल इंटरेक्शन करने के काबिल है, इनका मेल्टिंग पॉइंट, या मैं कहूं मेल्टिंग पॉइंट नहीं, इनका बॉइलिंग पॉइंट हाइड्रोकार्बन और ether of comparable molecular mass से ज्यादा होगा। आ, दुख गया है ना। अच्छा अच्छा, लेकिन अगर हम इनका बॉइलिंग पॉइंट अल्कोहल के साथ कंपेयर करें तो वो कम होगा। क्यों? क्योंकि भाई साहब अल्कोहल बनाता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, लेकिन इनके अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग मिसिंग होती है। अच्छा, lower member of aldehyde and ketones like methanal, ethanal and propanal are miscible with water. Why? देखो मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मान लो आपने यहाँ पर एक ले लिया छोटा सा R C H double bond O, यहाँ पर आपने वाटर डाल दिया और वाटर के बाद आपने यहाँ पर फिर डाल दिया O double bond C R और एच। तो यहाँ पर आप देखो ऑक्सीजन हाइड्रोजन में, ऑक्सीजन हाइड्रोजन में you are observing the hydrogen bond, तो ये इस वजह से यहाँ पर सॉल्युबलाइज हो जाएगा। लोअर मेंबर्स, मैं किसकी बात कर रहा हूँ, केवल लोअर मेंबर्स की। लोअर मेंबर्स जैसे methanal, ethanal and propanone. Sir higher members के अंदर क्या होगा बेटा, जैसे जैसे aldehyde और Ketones के अंदर आप कार्बन की लंबाई बढ़ाते जाओगे सॉल्युबिलिटी घटती जाएगी। क्यों? क्योंकि बेटा यहां पर आपका ये जो अल्काइल ग्रुप है, ये जो अल्काइल ग्रुप है, ये।
इस तरीके से कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बना होगा, और carbon and hydrogen are lipophilic nature. Lipophilic मतलब इनको वाटर से नफरत है, दे आर वाटर हेटिंग। तो अगर आपके कंपाउंड में इस तरीके से वाटर हेटिंग ग्रुप्स बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे तो ऑटोमेटिकली पानी इनसे रिपल्शन फील करने लगेगा और इसके अंदर इसकी सॉल्युबिलिटी जो है वो रिड्यूस होने लगेगी। As clear as that. All aldehyde and ketones are fairly soluble in organic solvent like benzene, ether, methanol, chloroform. ये लोग नॉर्मली ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में बढ़िया सॉल्युबलाइज हो जाते हैं, ठीक है। नाउ लोअर aldehydes की एक शार्प पंजेंट ऑर्डर होती है, यानी एक अजीब सी स्मेल होती है, ऐसा बोले पिक्यूलियर सी बदबू होती है। लेकिन जैसे जैसे मॉलिक्यूल का साइज बढ़ता जाएगा, ऑर्डर जो है वो लेस पंजेंट होती जाती है और मोर फ्रेग्रेंट होती जाती है। कार्बन का नंबर बढ़ने से बदबू कम और खुशबू बढ़ने लगती है। इसी वजह से इन्हें परफ्यूम्स और फ्लेवरिंग एजेंट के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। कोई प्रॉब्लम बेटा यहां तक किसी भी तरीके की, आई रिपीट, कोई प्रॉब्लम किसी भी तरीके की? बढ़िया। चलिए अब हम लोग केमिकल प्रॉपर्टीज में न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको इसका मैकेनिज्म समझाऊंगा कि रिएक्शन कैसे काम करेगी। अभी आप जानते हो कि आपके पास में कार्बन है attached with double bond oxygen, carbon is partial positive, oxygen is partial negative. यहाँ पर आपके कार्बन से लेट से एक ए ग्रुप जुड़ा हुआ है और यहाँ पर आपके कार्बन से लेट से एक बी ग्रुप जुड़ा हुआ है। अब यहाँ पर क्या होगा, आप सभी लोग जानते हो कि ये पार्शियल नेगेटिव है और जब न्यूक्लियोफाइल एनवायरनमेंट में आएगा तो क्योंकि अभी इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 है, ये एक ट्राइगोनल प्लेनर टाइप का स्ट्रक्चर है, यानी एक सिंपल प्लेन पर बना हुआ है। न्यूक्लियोफाइल को कोई तकलीफ नहीं होगी आकर इस पर अटैक करने की। आई बात समझ में? तो यहां पर जब न्यूक्लियोफाइल इस पर अटैक करेगा, यहां पर जब न्यूक्लियोफाइल इस पर अटैक करेगा तो ये कार्बन कुछ इस तरीके से आपको दिखने लगेगा, ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियोफाइल अपने लोन पेयर लेकर आ रहा है, तो ये वाला कार्बन बोलेगा ऑक्सीजन को, भाई आप अपना लोन पेयर अपने पास रखो। तो यहाँ पर ऑक्सीजन के पास में जहाँ पर पहले केवल दो लोन पेयर थे, अब इसके पास में तीन लोन पेयर दिखने लगेंगे। ए तो अपनी जगह पर है, बी अपनी जगह पर है, लेकिन आप यहाँ पर देखोगे कि सडनली कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 से sp3 हो गया है और शेप भी टेट्राहेड्रल में कन्वर्ट हो गया है। और अब क्या होगा, ये प्रोसेस बहुत ज़्यादा स्लो रहेगी, लेकिन अब अब क्या होगा, अब यहाँ पर आपके कार्बन पर एक न्यूक्लियोफाइल है, तो यहाँ पर एक प्रोटॉन ट्रांसफर नाम की प्रोसेस होगी, यानी प्रोटॉन को इस ऑक्सीजन पर कनेक्ट किया जाएगा ताकि ये OH में कन्वर्ट हो जाए इस तरीके से। आई बात समझ में मेरे प्यारे बच्चों? और ये बन गया आपका एडिशन प्रोडक्ट, इसको बोलेंगे एडिशन प्रोडक्ट। तो यहाँ पर जो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मैंने बोली थी वो गलत है, it is nothing but addition reaction. यहाँ पर कुछ सब्स्टिट्यूशन नहीं हुआ, यहाँ पर केवल और केवल एडिशन हुआ है। ठीक है, कोई प्रॉब्लम? अच्छा, दूसरा इज रिएक्टिविटी। तो गाइज यहाँ पर स्टार बनाकर एक पॉइंट हमेशा ध्यान रखना कि जो आपके Aldehydes होंगे they are more reactive, aldehydes are more reactive than ketone. Sir ऐसा क्यों? तो देखो आओ इसको समझे, बिना समझे मजा थोड़ी आएगा। तो ये तुम्हारा एक aldehyde हो गया और ये तुम्हारा एक ketone हो गया। आप सब लोग अपने आप ही इस चीज़ को शायद समझने लगेंगे कि जब न्यूक्लियोफाइल यहाँ पर अटैक करने के लिए आएगा तो यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल इस पर बहुत इजीली अटैक कर पाएगा क्योंकि इसके पास में एक हाइड्रोजन है। अल्काइल ग्रुप का अपना खुद का एक इलेक्ट्रॉन क्लाउड होगा, लेकिन वो न्यूक्लियोफाइल के ऊपर इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिपल्शन या स्टेरिक हिंड्रेंस कॉज नहीं करेगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे that alkyl group have a very low steric hindrance, have a very low steric hindrance. लेकिन अगर मैं Ketones की बात करूं तो Ketones में एक और दो बल्कि अल्काइल ग्रुप होने की वजह से और ऑक्सीजन भी पार्शियल नेगेटिव होने की वजह से जब आपका न्यूक्लियोफाइल आएगा तो वो सामने से तो घुस नहीं पाएगा, यहां से तो घुस नहीं सकता वो, यहां से तो वो पिछवाड़े से ही घुसने की कोशिश करेगा। जब वो पिछवाड़े से घुसने की कोशिश करेगा तो यहां पर अल्काइल ग्रुप जो हैं it will cause, it will cause steric hindrance. तो इस वजह से, इस वजह से आपका जो Aldehydes है, they are, aldehydes are more reactive. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, कोई प्रॉब्लम इसके अंदर यहाँ तक किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम? भाई प्रॉब्लम आ रही हो तो देख लो और मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बता देना, ठीक है, मैं उसको ज़रूर क्लियर करने की कोशिश करूंगा। चलिए अब हम यहाँ पर कुछ रिएक्शंस देख लेते हैं जो मैकेनिज्म के ऊपर काम कर रही है। यहाँ पर सबसे पहले हमने हाइड्रोजन साइनाइड लिया है, उसको मैं एक बेस या वाटर के साथ ट्रीट करूंगा, स्पेशली मैं बेस के साथ ट्रीट करूंगा लाइक NaOH। तो यहाँ पर इसका H इस OH के साथ वाटर बन के बाहर हो गया और ये CN यहाँ पर CN नेगेटिव रह गया। हो सकता है यहाँ पर Na हो, ये NaOH हो, तो ये बन जाएगा NaCN और यहाँ से वाटर बाहर।
अब जब ये NaCN टूटेगा तो ये टूटेगा Na पॉजिटिव में और Cn नेगेटिव। इसीलिए पहले बनाओ फिर रिएक्शन के लिए तोड़ो, इससे अच्छा उसको हमने डायरेक्टली टूटा हुआ ही रिप्रेजेंट कर दिया। ठीक है, अब क्या होगा, ये ऑक्सीजन अपना लोन पेयर विड्रॉ करेगा, ये साइनाइड इस कार्बन पर अटैक करेगा तो इस ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज आ गया और CN यहाँ पर आ गया। अब आपने इसके अंदर प्रोटॉन डाला, प्रोटॉन ने इस पर अटैक किया और ये बन गया आपका cyanohydrin. This become cyanohydrin. Sodium hydrogen sulphide की अगर मैं बात करूं तो जब आप aldehyde के ऊपर NaHSO3 डालोगे तो Na इस ऑक्सीजन पर अटैक करेगा और SO3H इस कार्बन पर अटैक करेगा, तो ये बन जाएगा ONa OSO2H यानी SO3H। लेकिन यहाँ पर अब हमें ONO नहीं चाहिए तो हमें यहाँ पर प्रोटॉन ट्रांसफर करना पड़ेगा, मतलब सोडियम चला जाएगा सल्फर के पास और हाइड्रोजन आ जाएगा ऑक्सीजन के पास। तो यहाँ पर आप लोगों को OH दिखाई देगा और यहाँ पर OSO3Na दिखाई देगा। यहाँ पर आपको ये OH के पास दिखाई, इसको बोलेंगे bisulphide addition compound, bisulphide addition compound. अब गाइस ग्रिग्नार्ड रिएजेंट तो आप सभी लोग जानते हैं भाई, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट तो आप सभी लोग जानते हैं। अगर यहाँ पर मैंने फॉर्मल्डिहाइड ले लिया और यहाँ पर मैंने C H three M G B R ले लिया तो ये कार्बन इस पर और ये मैग्नीशियम पर इस पर अटैक करेगा, ये हो गया C C O M G B R और यहाँ पर लग गया आपका सी एच थ्री। अब आप इसको वाटर के साथ धो लो तो ये M G B R M G B R O H यहाँ से बाहर हो जाएगा और आपका ये H C H C H three और यहाँ पर डबल बॉन्ड, सॉरी यहाँ पर ओ एच आ जाएगा। यहाँ पर आपका aldehyde कन्वर्ट हो गया प्राइमरी अल्कोहल में। गाइस अब आप सभी लोग जानते हैं कि कैसे, अगर मैं यहाँ पर आर ले लूँगा यानी कि एक नॉर्मल aldehyde ले लूँगा और यहाँ पर उसका treatment C H three M G B R के साथ करूँगा तो मुझे यहाँ पर R C H two O H मिलेगा, R C H C H three O H मिलेगा जो कि एक सेकेंडरी टाइप का अल्कोहल होगा। और अगर मैंने यहाँ पर ketone ले लिया और अगर मैंने यहाँ पर ketone ले लिया तो ये ketone का कार्बन इस पर और एम जी बी आर इस पर अटैक करेगा तो हो जाएगा R C R C H three O H and that will be your tertiary alcohol. आई बात समझ में? ये हम लोग ऑलरेडी अल्कोहल फिनॉल ईथर नाम के चैप्टर में सीख चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, एडिशन ऑफ अल्कोहल, यानी जब आप आपके aldehyde के अंदर आर ओ एच को ऐड करोगे तो क्या होगा, आर ओ एच का एच इस ऑक्सीजन पे कनेक्ट हो गया तो ये ओ एच हो गया, और बचा हुआ ओ आर, ओ आर इस कार्बन पे कनेक्ट हो गया तो ये जुड़ गया आपका ओ आर। अब जब आप इसका ट्रीटमेंट वापस अल्कोहल के साथ करोगे, इन प्रेजेंस अल्कोहल के साथ करोगे, आई एम सॉरी, तो यहाँ पर इसका H इसके OH को लेकर यहाँ से वाटर बन के बाहर, ये देखो, और अब ये R हाइड्रोजन की जगह ले लेगा और ये बन जाएगा आपका ओ आर डैश, तो ये बन गया आपका एसीटल। तो अल्कोहल के अंदर अगर आप aldehyde ऐड करोगे तो दो स्टेप में ये एसीटल बना कर देगा। पहले बनेगा हेमी एसीटल क्योंकि केवल ओ आर था, और अब इसके अंदर दोनों ओ आर हो गए तो ये एसीटल में कन्वर्ट हो गया। वहीं पर अगर आपने यहाँ पर ketone ले लिया और यहाँ पर आपने अल्कोहल की जगह ग्लाइकॉल ले लिया इन प्रेजेंस ऑफ एसिड, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर वही चीज़ होगी, यहाँ पर वही चीज़ होगी। क्या चीज़ होगी सर? वही देखो, यहाँ पर आपका क्या होगा, ये ऑक्सीजन इस पर अटैक करेगा और ये वाला ऑक्सीजन इस पर अटैक करेगा। तो सर फिर इस OH और इस H का क्या होगा, तो ये OH और ये H वाटर बन के बाहर। तब आपके इस ऑक्सीजन ने इस पर अटैक किया, तो आर आर दिख रहा है, कार्बन दिख रहा है, ये ऑक्सीजन सी एच टू से कनेक्टेड, और ये वाला आपका जो ऑक्सीजन है ये ऑक्सीजन कार्बन से कनेक्टेड, तो कार्बन ऑक्सीजन सी एच टू, ये बन गया आपका ketal, that is ethylene glycol. ठीक है, और वी आल्सो कैन से ये कि ये भाई कीटल है। चलिए अगली रिएक्शन की तरफ चलते हैं, addition of ammonia and its derivative. Addition of ammonia and its derivative. तो गाइस यहां पर अगर आप Z की जगह H ले लोगे तो ये N H two Z, N H two Z बन जाएगा एन एच टू एच यानी एन एच थ्री। तो या तो आप अमोनिया डालो या अमोनिया डेरिवेटिव डालो। तो यहां पर क्या होगा, जब आप aldehyde के अंदर कोई अमोनिया डेरिवेटिव डालोगे, इसका एक हाइड्रोजन इससे कनेक्ट हो जाएगा ऑक्सीजन से और नाइट्रोजन कनेक्ट हो जाएगा कार्बन से। तो कार्बन के दो बॉन्ड तो अपनी जगह पर है, ये O बन गया आप OH और ये N H two Z, N H two Z बन गया एन एच जेड, क्योंकि इसका एक हाइड्रोजन यहां जाकर कनेक्ट हो। अब क्या होगा, अब ये वाला OH और ये वाला हाइड्रोजन फिर वाटर बन के बाहर निकल जाएंगे। तो यहाँ पर नाइट्रोजन का ये OH और H जाने के बाद कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में हमें डबल बॉन्ड बनाना पड़ेगा और Z तो जैसा था वैसा ही कनेक्ट।
यहां पर आप हाइड्रोजन के अलावा Z की जगह पे alkyl, aryl, OH, NH2, C6H5, NH2, NHCO, NH2 आप यहां पर कुछ भी रख सकते हो। जैसे कि आपके सामने ये टेबल आ गई, जैसे कि आपके सामने ये टेबल आ गई है। <clears throat> यहाँ पर आपका जो प्रोडक्ट बनेगा, यहाँ पर आपका जो प्रोडक्ट बनेगा that is C double bond N Z. यहाँ पर आप Z की वैल्यू अलग अलग रख के देख रहे हो कि आपका क्या प्रोडक्ट मिलेगा। अगर आपने यहाँ पर केवल हाइड्रोजन रखा Z की जगह पे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, इसको बोलेंगे इमाइन। अगर आपने यहाँ पर Z की जगह पे R रखा इसको बोलेंगे अमाइन। ये NR हो जाएगा, इसको बोलेंगे सब्स्टिट्यूटेड इमाइन और स्किफ बेस। OH रखा तो ये हो जाएगा ऑक्साइम। NH2 रखा तो ये हो जाएगा हाइड्राजोन। बेंजीन रिंग NH रखा तो ये हो जाएगा फिनाइल हाइड्राइन। और गाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरा स्टार बना के सब लोग नोट कर लेना। ये रिएक्शन बहुत फ्रीक्वेंटली पूछी जाती है, बहुत फ्रीक्वेंटली पूछी जाती है। येलो कलर का पीपीटी देता है ये, it will give you the yellow colour PPT, ठीक है। येलो, ऑरेंज और रेड सॉलिड देता है ये, it will give yellow, orange और रेड प्रेसिपिटेट्स। उसके बाद ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, two comma four dinitrophenyl hydrazine test. ये टेस्ट ऐसा पूछा जाता है टू कंफर्म कि आपके पास में कंपाउंड aldehyde या ketone है, कार्बोक्सिलिक एसिड तो नहीं। Then N H C double bond O N H two semi carbide, ये अटैच हो जाएगा, ये बन जाएगा सेमी कार्बाजोन। ठीक है बच्चों, इट बिकम सेमी कार्बाजोन। देख लो जरा, यहां तक कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो पूछ लो। क्या ये पूरा टेबल आप लोगों ने ध्यान से देख लिया बच्चों? डन? क्या हम आगे बढ़े? चलिए अगली केमिकल रिएक्शन देन आती है मेरे प्यारे बच्चों, reduction. Reduction to hydrocarbon which is a name reaction जिसे बोला जाता है क्लेमेंसन रिडक्शन। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड रिएक्शन है। Aldehyde हो या ketone ले लो, जिंक मरकरी अमलगम डालो इन प्रेजेंस ऑफ HCl। अब आप लोग जानते हो जिंक मरकरी अमलगम क्योंकि एक रिड्यूसिंग एजेंट है, ये इस रिएक्शन में हाइड्रोजन सप्लाई करेगा। तो यहां पर चार हाइड्रोजन में से दो हाइड्रोजन इस ऑक्सीजन के साथ वाटर बन के बाहर, और बाकी बचे हुए दो हाइड्रोजन इस कार्बन के साथ रिएक्ट करके आपको हाइड्रोकार्बन बनाकर देते।
लेकिन वुल्फ किशन, वाल्मीकि किशन, अगर सोचो इंडिया में रिएक्शन बनती है इसका नाम क्या होता है, वाल्मीकि किशन। तो जो तुम्हारी वुल्फ किश्नर रिडक्शन है, इसमें आपने हाइड्राजीन हाइड्राइड का इस्तेमाल किया है, हाइड्राजीन का NH2 double bond NH2 NH2। तो यहाँ पर क्या होगा, जैसे आप इस रिएक्शन में NH2 NH2 डालोगे, ये ऑक्सीजन इस नाइट्रोजन के दो हाइड्रोजन लेकर वाटर बन के फाड़ू। अब यहाँ पर केवल नाइट्रोजन बचा है जो इस कार्बन से कनेक्ट होगा, और ये NH2 बचा हुआ है, तो ये हो जाएगा बेंजीन रिंग, सॉरी ये carbon double bond N NH2। जब आप इसको KOH या इथाइल ग्लाइकॉल के साथ ट्रीट करोगे तो ये बन जाएगा CH2 NH2, यानी यहाँ पर फिर इसका रिडक्शन हो गया। ये दोनों नाइट्रोजन भाई नाइट्रोजन गैस बन के उड़ गए, और ये दोनों हाइड्रोजन भाई इस कार्बन से कनेक्ट होकर आपको यहाँ पर आपका टिपिकल टाइप का हाइड्रोकार्बन दे देंगे। देख लो,
It's time to stop worrying about JEE 2024. Presenting Vedantu JEE Crash Course, the best solution for all your problems right now, with live interactive classes covering both JEE and board syllabus, and a team of dedicated personal teachers who will mentor you one-to-one to solve all your doubts. This course comes at a low price of only rupees 6,000. What's more, this course covers only the new syllabus of JEE and is designed accordingly. So what are you waiting for? Grab your crash course right now.
ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम लोग ऑक्सीडेशन की। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं ऑक्सीडेशन की। गाइस अगर आपके पास में कोई भी सिंपल टाइप का aldehyde है तो किसी भी टाइप का ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो, जैसे HNO3, KMnO4, K2Cr2O7, Tollens reagent, Fehling's reagent, कोई भी टाइप का ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो, आपका aldehyde आपके कार्बोक्सिलिक एसिड में बदल जाएगा। बहुत इजी। लेकिन अगर आपके पास में Ketones है और वो बहुत ज्यादा विगरस कंडीशन आप देते हो, तब कहीं जाकर आपका Ketones Carboxylic Acid में बदलेगा, बट वो भी टुकड़ों में, फ्रैक्शंस में, यानी you will not get a long compound, आपको वो टूटा हुआ कंपाउंड दिखाई देगा। तो R C H two C double bond O C H two C H three लिया, इसमें कार्बन नंबर 1, 2 एंड 3 दिखाई दिया, जिसको मैंने ऑक्सीडाइज किया अंडर विगरस कंडीशन, और यहाँ पर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी स्ट्रॉन्ग लगेंगे जैसे के एम एन ओ फोर या K two C R two O seven. तो या तो कार्बन नंबर 1 या कार्बन नंबर 2 में आपको क्लीवेज होता हुआ दिखाई देगा। तो जब ये वाला टुकड़ा अलग हो गया तो ये बन गया आर सी ओ ओ एच, और ये टुकड़ा अलग हो गया तो हो गया R C H two C O O H. या कभी-कभी ऐसा हो सकता है कार्बन नंबर 2 और 3 में क्लीवेज हो जाए, R C H two C double bond O H और आर सी एच टू कन्वर्ट हो जाएगा आर सी ओ एच में, कार्बन नंबर 2 और 3 के बीच में यहाँ पर क्लीवेज हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग हमेशा ध्यान रखेंगे, you will get a mixture of carboxylic acid. यहाँ पर you will get the mixture of carboxylic acid after the vigorous oxidation of ketones. Ketones generally oxidize नहीं होते, पर अगर होंगे तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनाएंगे, लेकिन छोटे-छोटे, जिनमें लेसर नंबर ऑफ कार्बन होंगे, है ना। चलिए अब हम बात करते हैं गाइस टोलेंस टेस्ट की। किसकी बात करेंगे? टोलेंस टेस्ट की। Tollens test is also known as silver mirror test. It is also known as silver mirror test. यानी आपने अगर मान लो एक ग्लास लिया और इस ग्लास को इमेजिन करो कांच का ग्लास है, और इस ग्लास के अंदर अगर आप ये टेस्ट कर रहे हो तो कुछ देर बाद आपको इस ग्लास के अंदर चारों तरफ सिल्वर की एक परत, चांदी की एक परत चमकती हुई दिखाई दे जाएगी ना, अंदर से सब जगह इसमें सिल्वर यानी रियल चांदी डिपॉजिट हो जाएगी, इसलिए इसको सिल्वर मिरर टेस्ट भी बोला जाता है। एक्चुअली गाइस ये टेस्ट इस्तेमाल किया जाता है by the use of a Tollens reagent, ammoniacal silver nitrate. Tollens reagent क्या है? Ammoniacal silver nitrate, ammoniacal silver nitrate, ammoniacal silver nitrate, ammoniacal silver nitrate. तो जब आप एक अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट जो कि एक वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये ketone के लिए वर्क नहीं करेगा, it will not work for ketone, it will work only for aldehyde. तो बेसिकली टोलेंस टेस्ट आपके aldehyde वर्सेस ketone में डिस्टिंग्विश करता है। तो हमारा aldehyde ये टेस्ट को पास करेगा, aldehyde will pass this test, whereas ketones do not show any reactions. इसलिए Ketones ये टेस्ट कभी नहीं दे पाएंगे। तो क्या करना है आपको, आपके aldehyde को अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट के साथ ट्रीट करना है। आपका ये जो aldehyde आर सी एच ओ है, इसका ये हाइड्रोजन यहां से उड़ जाएगा और एक नया ऑक्सीजन यहां कर बैठ जाएगा और ये बन जाएगा R C O O negative, यानी ये बन गया कार्बोक्सिलिक एसिड। यानी इन शॉर्ट aldehyde ऑक्सीडाइज होकर बन गया कार्बोक्सिलिक एसिड। ये दो सिल्वर ऐसे कैसे बाहर आ गए, यही तो बीकर के अंदर डिपॉजिट हो रहे हैं कांच के। फिर उसके बाद में तुम्हारे ये टू टू ज़ा फोर, दो दूनी चार, चार अमोनिया बाहर। अब यहाँ पर आपके पास में तीन और एक ये वाला हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन अवेलेबल है। और क्योंकि OH में से एक ऑक्सीजन इस कार्बन ने ले लिया, ये वाला, अब इसके बाद में दो ऑक्सीजन अवेलेबल है और फोर हाइड्रोजन अवेलेबल, तो दो ऑक्सीजन फोर हाइड्रोजन मिलकर हमेशा क्या बनाएंगे, टू एच टू। तो इस तरीके से आपको एक केमिकल रिएक्शन होती हुई नजर आएगी। अगला test is Fehling's test. Fehling's test भी गाइस सेम इस्तेमाल होता है aldehyde और Ketones को डिस्टिंग्विश करने के लिए, लेकिन यहां पर आप लोग एक बात ध्यान रखेंगे, आपका जो फेलिंग्स रिएजेंट है वो दो रिएजेंट का मिक्सचर है, Fehling's A and Fehling's B. Fehling's reagent is a mixture of two solution, is a mixture of A and B. Fehling's A and B का मिक्सचर है, जिसमें Fehling's A aqueous copper sulphate है and Fehling's B sodium potassium tartrate. क्या है? Sodium potassium tartrate. It is actually sodium potassium tartrate, ये इसका मिक्सचर है। जब आप ये मिक्सचर को, यानी कि यहाँ पर मैंने देखा कि copper SO4 copper di positive form में, इसलिए मैंने फेलिंग्स रिएजेंट की जगह कॉपर डाई पॉजिटिव लिख दिया। In presence of a strong base ये आर सी एच ओ को R C O O negative यानी aldehyde में कन्वर्ट कर देगा, और पांच हाइड्रोजन ये और एक हाइड्रोजन ये, छह हाइड्रोजन हो गए। यहां पर पांच ऑक्सीजन थे, पांच ऑक्सीजन में से एक ऑक्सीजन इसने ले लिया और एक ऑक्सीजन, सॉरी एक ऑक्सीजन ये ले लेगा, तो ये बन जाएगा कार्बन ऑक्साइड, कॉपर ऑक्साइड। अब इसके पास में केवल तीन ऑक्सीजन बचे हैं और छह हाइड्रोजन बचे हैं, तो तीन ऑक्सीजन छह हाइड्रोजन मिलकर बन जाएगा आपका वाटर मॉलिक्यूल। और ध्यान रखना, जैसे ही आपका ये टेस्ट कंप्लीट होगा आपके कॉपर ऑक्साइड का फॉर्मेशन होगा। कॉपर ऑक्साइड आपको रेड ब्राउन कलर की पीपीटी देना शुरू करेंगे। They will give you red brown PPT. और आपके इस रिएक्शन के अंदर, इस टेस्ट के अंदर जैसे रेड ब्राउन पीपीटी दिखने लगती है, आप कहेंगे टेस्ट पास। आप क्या कहेंगे? टेस्ट पास हो गया। ये कंफर्म कर देता है red brown PPT, it confirms the aldehyde group is मौजूद। अगर रेड ब्राउन पीपीटी नहीं आती है, नो पीपीटी, तो फिर वो ketone होगा। यहां पर भी सिल्वर का आना, यहां पर भी सिल्वर का आना proof that aldehyde is present. इन दोनों रिएक्शन को जरा ठीक से देख लो, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा जरूरी रिएक्शंस हैं, देख लो जरा इसको अच्छे तरीके से, क्योंकि अगर आपने ये रिएक्शंस नहीं करी तो बाबू भैया I am afraid यही में इससे मिलता जुलता सवाल आ सकता है, आ सकता है, आ सकता है, मिलता जुलता सवाल आ सकता है। करो करो करो, फटाफट से इसको करो। एंड अगर आप चाहो तो हम लोग बहुत फास्ट स्पीड में बढ़ रहे हैं, एक छोटा सा ब्रेक आप बिल्कुल ले सकते हैं। In case you want, you guys can take a break. फटाफट देख लो, ठीक है मेरे गुलजारी लालो। और बताओ यार लाइफ में क्या चल रहा है? सिर्फ पढ़ाई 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 करते रहोगे क्या? और कुछ चल रहा है कि नहीं लाइफ में? भाई मेरा तो बहुत बुरा चल रहा है, बहुत बुरा समय है, चारों तरफ से परेशानियां ही परेशानियां। तुमको लगता होगा यार बड़े हो जाएंगे तो आईआईटी आईआईटी क्लियर कर लेंगे, फिर उसके बाद तो मच्चा नहीं लाइफ जिएंगे। मत हो रे बड़े, मत हो बड़े, छोटे ही रहो तुम लोग तो अब भी मस्त लाइफ जी रहे हो। जब बड़े हो जाओगे तो लग जाएगी बाबू भैया, मैं तुमको बता रहा हूँ, फिर बाद में बोलना मत सर ने वार्न नहीं किया था। नहीं रे मजाक है। अच्छा बढ़िया पढ़ाई करो, दबा के आईआईटी क्लियर व्लियर करो, और उसके बाद में जब अच्छा खासा जब पैकेज लग जाएगा तो तुमने वाली वो वेब सीरीज देखी है कि नहीं अपनी, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको, आ, क्या बोलते हैं उसको, स्कैम। उसमें बोलता है कि आ, हर्षद मेहता को उसका हर्षल हर्षद मेहता को उसका भाई बोलता है कि भाई तेरा शनि है भारी है, तू इतनी बड़ी रिस्क मत ले। तो वो बोलता है जिसकी जेब में मनी होता है उसे कोई शनि हार्म नहीं कर सकता। तो भाई तुम्हारी जेब में मनी होना चाहिए। आई बात समझ में कि नहीं आई? चलो फटाफट इसको नोट करो। Sorry to keep waiting guys, I am back. चलो तो फिर आगे बढ़े, चलो तो फिर बिना टाइम वेस्ट करे आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं हेलोफॉर्म रिएक्शंस की। गाइस हेलोफॉर्म रिएक्शंस के अंदर एक बात हमेशा ध्यान रखना, ये वही Aldehydes या वही ketone शो कर सकते हैं जिनमें ये सी डबल बॉन्ड ओ के बाद में एक मिथाइल ग्रुप अटैच्ड हो, ओनली दोज। क्या ये बात आप लोग याद रखोगे? जैसे आप यहां पर देखो, ये सी डबल बॉन्ड ओ के पास में एक सी एच थ्री अवेलेबल है, ये सी डबल बॉन्ड ओ के पास में एक सी एच थ्री अवेलेबल है। बेटा ये आर कुछ भी हो, ये आर कुछ भी हो, हमको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे आप यहां पर देखो, ये सी डबल बॉन्ड ओ है ऐसा, और ये सी एच थ्री है ऐसा। अब ये आर की बात करूं तो ये आर क्या है, देखो ये आर इतना बड़ा ही है, ये आर इतना बड़ा है, क्या हमको इससे कोई फर्क पड़ना चाहिए? नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो बेसिकली हेलोफॉर्म रिएक्शंस आप लोगों को हेलोफॉर्म बना के देगी। कौन कौन से? या तो क्लोरोफॉर्म या ब्रोमोफॉर्म या आयोडोफॉर्म। मैंने आप लोगों के सामने एक आयोडोफॉर्म रिएक्शन लिखी है, इसको पूरा डिटेल में मैंने ऊपर इसलिए लिखा है ताकि आपको समझ में आ जाए, तो नीचे वाली में तकलीफ नहीं होगी। तो अगर आपके पास में एक R C double bond O C H three है, आप उसका ट्रीटमेंट आयोडीन के साथ करते हो in presence of 4 moles of N A O H, तो यहां पर सबसे पहले क्या होगा, ये चार में से तीन सोडियम, ये चार में से तीन सोडियम, सिक्स में से सिक्स में से थ्री आयोडीन लेकर थ्री एन ए आई बन के बाहर, थ्री एन ए आई बन के बाहर। कोई प्रॉब्लम इतने में? अब बचे हुए छह में से तीन आयोडीन इस सी एच थ्री को तोड़ लेंगे और इस सी एच थ्री में से केवल सी और एच लेकर वो तीन आयोडीन अटैच होकर बना लेंगे आयोडोफॉर्म। अब यहां पर आर सी ओ बचा, आर सी ओ बचा, यहां पर चार में से एक ऑक्सीजन और एक बचा हुआ सोडियम इससे कनेक्ट हो जाएगा। हो गया। अब क्या रहा, चार हाइड्रोजन ये और दो हाइड्रोजन यहां से निकले थे, तो सिक्स हाइड्रोजन रहे, और यहां पर चार ऑक्सीजन में से एक ऑक्सीजन तो ये ले गया, तब यहां पर तीन ऑक्सीजन रहे, तो तीन ऑक्सीजन छह हाइड्रोजन मिलकर बना लेंगे वाटर। तो ये बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन है। अगर आपको जेई वगैरह में इसी बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन आती है तो आप इस तरीके से इसको लिखकर बता सकते हैं, मैकेनिज्म वाइज आप इसे बता सकते हैं। लेकिन अगर मैं जनरल रिएक्शन की बात करूं, अगर मैं जनरल रिएक्शन की बात करूं तो यहां पर आप लोगों को सोडियम हाइपोहेलाइट दिखता है, NaOx।
मतलब ये NaOH इस आयोडीन के साथ पहले रिएक्ट करके NaOI जैसा एक कंपाउंड बनाता है और लेटर ऑन जाकर फिर ये इसके साथ रिएक्शन करता है। तो वो मैकेनिज्म वाइज ये ऐसे काम करेगा। आ रही है बात समझ में? तो यहां पर अगर आपके पास में R C double bond O C H three है, अगर आप उसका ट्रीटमेंट NaOX के साथ करते हो तो टेक्निकली यहां से आपका CH इन हेलोजन्स के साथ CHX3 बन के बाहर हो जाएगा एंड ये ONA यहाँ पर अटैच हो जाएगा। खैर ये रिएक्शन बैलेंस्ड नहीं है, ये डायरेक्ट रिएक्शन है, बैलेंस करनी हो तो ऊपर वाली प्रोसेस का इस्तेमाल करना। यहां पर ध्यान रखेंगे जो हमारे पास है सोडियम हाइपोहेलाइड है, हमारे पास में ये जो सोडियम हाइपोहेलाइट हेलाइट ई, ये हमारे पास में जो सोडियम हाइपोहेलाइड है, जिसे यहाँ पर मैंने सोडियम हाइपोक्लोराइड लिया है, तो ये जो हमारा सोडियम हाइपोक्लोराइड है, again it has no reactivity या it have nothing to do with this double bond, it has nothing to do with double bond. ये आपका जो हाइपोहेलाइड है, ये हाइपोहेलाइड केवल और केवल इस CH3 के लिए काम, यानी आपके C double bond O group से जो डायरेक्टली CH3 कनेक्टेड है, ये केवल और केवल उसी के ऊपर काम करेगा और किसी पर नहीं। तो ये इसको यहां से हटा के ये ONA यहां पर जुड़कर ये तो आपका बाय प्रोडक्ट बन गया, और ये जो आपका CH3 निकला, ये जो आपका CH3 निकला, इसमें से एक CH ऐसे तीन क्लोरीन को लेकर, यानी थ्री NaOCl हो सकता है, तो ये थ्री NaOCl में से तीन क्लोरीन को लेकर ये CH CHCl3 यानी कि क्लोरोफॉर्म बना देगा। This is your haloform reaction. ठीक से इसको ध्यान से ऑब्जर्व करो, ठीक से इसको जरा देख के ध्यान से इसको जरा ऑब्जर्व करो, देखो जरा इसके अंदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, किसी प्रकार की कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है, देखें। चलो तो फिर आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं reaction due to alpha hydrogen. अब गाइस सबसे पहले हम ये समझेंगे, अगर मेरे पास में ये वाली कंडीशन अवेलेबल है, अगर मेरे पास में ये वाली कंडीशन अवेलेबल है, तो गाइज यहां पर फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा हुआ carbon is called as alpha carbon, that is your alpha carbon, और अल्फा कार्बन से जुड़े हुए hydrogens are your alpha hydrogen. क्या बात समझ में आई प्यारे बच्चों? कोई प्रॉब्लम? अब तो गाइस जब आपके पास में ये वाला कार्बन होता है और अगर एनवायरनमेंट में कोई अच्छा बढ़िया बेस आ जाए तो ये हाइड्रोजन बोलेगा मेरे को जाना पड़ेगा, मेरे को जाना पड़ेगा। तो ये हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन इस कार्बन को देकर खुद H प्लस बन के इस पर अटैक करता है और BH बन के बाहर हो जाता है। लेकिन अब यहां पर एक प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। अब यहां पर क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो गई कि यहां पर आपका जो कार्बन है, यहां पर आपका जो कार्बन है, इस कार्बन के पास में एक लोन पेयर इकट्ठा हो गया विद अ नेगेटिव चार्ज। इसके पास में एक लोन पेयर इकट्ठा हो गया विद अ नेगेटिव चार्ज। अब इस नेगेटिव चार्ज को होल्ड कैसे किया जाए? तो अब इस नेगेटिव चार्ज को होल्ड करने के लिए ये कार्बन अपने ऑक्सीजन को बोलेगा भाई इलेक्ट्रॉन खींच ले। तो जब ये इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो this carbon will become positive, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉन ये ऑक्सीजन ने खींच लिया है। अब पड़ोसी वाला कार्बन अपना लोन पेयर इसके साथ शेयर कर देगा and because of the resonance ये कार्बन और ये कार्बन में आ जाएगा डबल बॉन्ड, और ये ऑक्सीजन के पास में तीन लोन पेयर आने की वजह से इस पर आ जाएगा नेगेटिव। तब यहां पर रेजोनेंस आने लगेगा and resonance will stabilize this anion. Resonance इस पर्टिकुलर आयन को स्टेबलाइज कर देगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? रेजोनेंस इसे स्टेबलाइज कर देगा। सो दिस इज वाई आप देखोगे कि आपके aldehydes हो या आपके Ketones हो, they will show such kind of reaction because of alpha hydrogen. अब यहां पर अल्फा हाइड्रोजन ने क्या किया? अरे भाई यही अल्फा हाइड्रोजन जो था जो कि रिएक्शन से इस मॉलिक्यूल से भाग गया, इस स्ट्रॉन्ग बेस के साथ में, यही तो वो अल्फा हाइड्रोजन है जो भाग गया। तो ये जो मुसीबत क्रिएट हुई है ये अल्फा हाइड्रोजन के जाने की वजह से तो क्रिएट हुई है।
अब इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन आती है जिसे बोला जाता है अल्डोल कंडेंसेशन। अल्डोल कंडेंसेशन के अंदर ध्यान से सुनिएगा क्या होगा। ये आपके पास में एक aldehyde है, ये आपके पास में एक aldehyde. ये कार्बन एक अल्फा कार्बन है और इसके पास में तीन अल्फा हाइड्रोजन। वहीं पर ये aldehyde में ये carbon is partial positive and this oxygen is partial negative. तो ये अल्फा हाइड्रोजन यहां से जाकर इस ऑक्सीजन के ऊपर चिपक जाएगा। तो अब बचा हुआ जो सी एच टू है वो जाकर इस कार्बन पर अटैच कर जाएगा, क्योंकि जब यहां से, क्योंकि जब यहां से इस सी एच थ्री से, ध्यान से सुन लेना, एक बार समझाऊंगा समझ में आ जाएगा। ये हाइड्रोजन जब इसे अपना इलेक्ट्रॉन देगा तो ये तो H प्लस बन जाएगा और ये वाला जो बेचारा ऑक्सीजन है ये माइनस बन जाएगा, क्योंकि इसे, क्योंकि इसे क्या करना है, क्योंकि इसे इस हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को भी अपने पास संभालना है। और ये हाइड्रोजन तो बेफिक्र होकर H प्लस बन के बेशरम जैसा भाग गया, तब इस ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज आ गया। तो बेटा अब एक बात बताओ, क्योंकि ये हाइड्रोजन पॉजिटिवली चार्ज्ड है, ये तो जाएगा ना ऑक्सीजन पे, क्योंकि ऑक्सीजन इज पार्शियल नेगेटिव और this carbon is partial positive, तो इस कार्बन की तरफ अब ये वाला कार्बन आ जाएगा because this carbon is negative. आ गई बात समझ में? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? क्या आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? ये पूरी प्रोसेस एक डाइल्यूट बेस के प्रेजेंस में हो रही है। तो अब आपने देखा कि जब ये हाइड्रोजन इस O से कनेक्ट हो गया तो ये हो गया OH, इस कार्बन के पास ये H था तो ये CH तो अभी भी है। अब ये सी एच थ्री में से एक हाइड्रोजन जाने के बाद ये सी एच टू बचा, तो ये सी एच टू इधर आ गया और ये सी ओ एच अपनी जगह पर है। नाउ गाइज यहां पर आप लोग देखेंगे अल्फा बीटा अनसेचुरेशन। यहां पर आप कौन सा मैकेनिज्म देखेंगे? यहां पर आप देखेंगे alpha beta unsaturation. Alpha beta unsaturation का मतलब क्या होगा? आप देखेंगे कि अल्फा कार्बन से अगेन एक हाइड्रोजन, क्यों? क्योंकि आप देख रहे हो कि यहां पर अल्फा हाइड्रोजन बहुत फॉर्म में है, अल्फा हाइड्रोजन यहां पर बहुत फॉर्म में है साला। तो अब यहां पर फिर ये अल्फा कार्बन से एक अल्फा हाइड्रोजन, तो फिर बीटा कार्बन से एक OH, H OH बन के पानी बन के बाहर निकल जाएंगे। यानी यहां पर आपको डिहाइड्रेशन देखने को मिलेगा।
और इससे आपको यहां पर एक कंपाउंड मिलेगा C H three C H double bond C H. अच्छा, इस कंपाउंड को बोला जाता है अल्डोल। सर अल्डोल मतलब क्या? अल्डोल में A L D is obtained from aldehyde and this O L is obtained from alcohol. तो एक ऐसा कंपाउंड जिसमें aldehyde एंड अल्कोहल बोथ हो, उसे बोला जाता है अल्डोल। तो ये जो प्रोसेस हुई इसे कई बार अल्डोल कॉन्डेंसेशन भी बोला जाता है। अल्डोल कॉन्डेंसेशन का मतलब है कंडेंस हो जाना अल्डोल का वाटर के रिमूवल के बाद। तो वाटर रिमूव हो गया और यहां पर एक डबल बॉन्ड आपको अल्कीन मिला। ठीक है प्यारे बच्चों, क्या यह प्रोसेस आप सभी गुलजारी लालों को क्लियर हुई? क्या आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों को इसके अंदर किसी भी तरीके की कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई आपदा, कोई विपदा, किसी तरीके की कोई गड़बड़ी नहीं? अब Ketones के केस में बात करते हैं, तो वही Ketones के केस में क्योंकि ये आपका फंक्शनल ग्रुप है, this carbon becomes your alpha carbon. Alpha carbon का एक हाइड्रोजन ओ पर, तो बचा हुआ माइनस सी एच टू इस पर अटैक करेगा, तो ये हो जाएगा सी एच थ्री, सी के ऊपर ओ एच, ये वाला सी एच थ्री ये रहा, ये सी एच टू ये रहा, C double bond O C H three ये रहा। अब यहां पर ये क्या बन गया? ये बन गया आपका कीटोल। वाई कीटोल? क्योंकि के ई टी इज ketone, क्योंकि यहां पर you have a ketone functional group and this O L is alcohol because you have an alcohol group. अब यहां पर भी आप देखो, क्योंकि ये कंपाउंड में ketone और aldehyde हमेशा अल्कोहल से ज्यादा प्रेफरेबल होते हैं, इसलिए ऊपर aldehyde होने की वजह से मैंने इसको अल्फा बोला, यहां पर ketone होने की वजह से मैं इसे अल्फा और इसे बीटा बोलूंगा because ketone is more preferable. तब यहां पर भी वही आपका अल्फा बीटा अनसेचुरेशन दिखाई देगा, वाटर रिमूव हो जाएगा अल्फा कार्बन से हाइड्रोजन, बीटा कार्बन से OH, वाटर इज रिमूव्ड एंड आपको यहां पर एक ketone देखने को मिलेगा। ये वाले कार्बन और ये वाले कार्बन में एक डबल बॉन्ड आ जाएगा, क्योंकि इसका OH चला गया और इसका H चला गया। चलो अब बात करते हैं हम लोग क्रॉस अल्डोल के बारे में। गाइस क्रॉस अल्डोल में आपको चार तरीके के प्रोडक्ट दिखाई देंगे। चार तरीके के प्रोडक्ट क्यों दिखाई देंगे? क्योंकि देखो यहां पर आपके पास में दो अलग-अलग टाइप के aldehydes हैं। पहले वाले केस में ये अल्फा है और इधर वाले केस में ये अल्फा है।
तो एक बार ये वाले अल्फा का कार्बन इस कार्बन पे और इसका हाइड्रोजन इस ऑक्सीजन पे कनेक्ट करेगा पहले केस में। सबको समझ में आया? केस नंबर वन समझ में आया? अब केस नंबर टू समझना। अब केस नंबर टू में ये वाला कार्बन इस पर और ये वाला हाइड्रोजन इस पर अटैच करेगा। C H three C H O होना चाहिए। तो केस नंबर टू समझ में आया? केस नंबर टू समझ में आया? पहले इसके अल्फा कार्बन ने इस पर अटैक किया एंड, uh, ये अल्फा कार्बन ये नहीं, अल्फा कार्बन ये होगा। तो पहले केस में इसके अल्फा कार्बन ने इस पर अटैक किया और इसके अल्फा हाइड्रोजन ने इस पर अटैक किया, पहला केस। दूसरे केस में इसके अल्फा कार्बन ने इस पर और इसके अल्फा हाइड्रोजन ने इस पर अटैक किया, तो ये दो प्रोडक्ट उसके मिले। अब तीसरा केस समझो, अब तीसरा केस समझो। तीसरे केस में क्या होगा, ये C H three C H O ही C H three C H O से उलझ लेगा। और चौथे केस में आ, मैंने कुछ गड़बड़ कर दी क्या? C H three C H two C H O होना चाहिए। Okay, C H three C H two H O, तो अपना अल्फा कार्बन ये नहीं, यही रहेगा। तो तीसरे केस में C H three C H two C H O C H three C H two C H O से भिड़ लेगा। तो यहां पर आपको समझ में आया, पहले केस में इस अल्फा कार्बन ने इस पर और इस अल्फा हाइड्रोजन ने इस पर अटैक किया, ये प्रोडक्ट बना। दूसरे केस में ये अल्फा हाइड्रोजन ने इस पर और ये अल्फा कार्बन ने इस पर अटैक किया, ये प्रोडक्ट बना। तीसरे केस में ये दोनों एक जैसे एक दूसरे के सामने भिड़ गए, ये प्रोडक्ट आया। और चौथे केस में ये वाले एक जैसे एक दूसरे के सामने भिड़ गए, तो ये वाला प्रोडक्ट आया। टोटल आपको यहां पर चार प्रोडक्ट इसलिए देखने को मिले। तो total you will get four different type of products because of this case.
सिमिलरली यहाँ पर जब आप एरोमेटिक कंपाउंड्स की बात करेंगे, एरोमेटिक कंपाउंड्स में भी जैसे आपने देखा कि ये एक एरोमेटिक ketone है, ये इसका अल्फा कार्बन, तो ये इसका हाइड्रोजन इस पर और ये कार्बन इस पर अटैक करके आपको इस तरीके का प्रोडक्ट बना कर देगा। नाउ गाइस ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको एक बार लिख के देख रहे हैं या नहीं, क्योंकि मैंने आपको इसका मैकेनिज्म समझा दिया और अगर आपको मैकेनिज्म समझा दिया तो फिर आपको सब आ जाना चाहिए। क्या आपको सब आया? क्या आपको सब कुछ अच्छे तरीके से क्लियर हुआ? मैं सोच रहा हूं आप लोगों को क्रॉस अल्डोल लिख के बता दूं, मेरा मन नहीं मान रहा, तो मैं आपको लिख के बताऊंगा cross aldol C H three C double bond O H plus C H three C H two C H O. ये अल्फा कार्बन, इसका हाइड्रोजन गया इस पर, इसका कार्बन गया इस पर, क्या बना? C H three C O H C O H और ये हो जाएगा C H C H three C H O. ये बन गया। ये अल्फा, ये बीटा कार्बन, पानी निकालो, C H three C H double bond C C H three C H three C H double bond C C H three C H O. ये रहा वो प्रोडक्ट, बन गया सबका प्रोडक्ट। अब अगला केस, अगले केस में मैं उल्टा कर दूंगा, C H three C H two C double bond O H का treatment C H three C H O के साथ कर दूंगा। अब ये अल्फा कार्बन है तो अब इसका हाइड्रोजन इस पर और कार्बन इस पर अटैक करेगा तो ये हो जाएगा C H three C H two C H O H, ये पूरा का पूरा group C H two C H O connected. पानी निकाल दो, ओ एच और ये अल्फा कार्बन से हाइड्रोजन, तो ये बन जाएगा C H three C H two C H double bond C H C H O. आ गया प्रोडक्ट, ये इससे मैच कर, क्लियर हो गया। ये दो प्रोडक्ट आ गए। अब क्या करना है, क्रॉस अल्डोल में पहले आपने वन को टू के साथ, फिर आपने टू को वन के साथ किया, अब वन को वन के साथ कर दो और टू को टू के साथ कर दो। बेटा अब आप कर लोगे, अब आप सभी लोग कर लोगे? यस, अब आपको करना ही पड़ेगा। चलो अगली केमिकल रिएक्शन एक बहुत इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन आ रही है जिसका नाम है कैनिनज़ैरो रिएक्शन। कैनिनज़ैरो रिएक्शन में आप लोगों को दो aldehydes लेने हैं और यहां पर ध्यान रखना कैनिनज़ैरो रिएक्शन के अंदर that they must not contain.
They must not contain the alpha hydrogen. इनके पास में अल्फा हाइड्रोजन नहीं होना चाहिए, तभी ये कैनिज़ारो वर्क करेगी, अदरवाइज नहीं। तो यहां पर एक फॉर्मल्डिहाइड का ट्रीटमेंट दूसरे फॉर्मल्डिहाइड के साथ in presence of concentrated KOH के साथ करेंगे तो देखो क्या होगा। यहां पर एक H इसके ऊपर कनेक्ट करेगा और एक H इसके ऊपर कनेक्ट करेगा। तो इस कार्बन के पास में दो H तो पहले से थे, ये और ये, एक H ये वाला आ गया और एक H ने इस पर अटैक किया तो ये OH हो गया, ये बन गया आपका मीथेनॉल। अब यहां पर केवल बचा C डबल बॉन्ड O, तो C डबल बॉन्ड O पर ये पोटेशियम जाकर इस ऑक्सीजन पर और ये OH जाकर इस कार्बन पर अटैक करेगा। आई बात समझ में? तो यहां पर ये हो जाएगा C डबल बॉन्ड O, देखो ये तो अपनी जगह पर है, और एक हाइड्रोजन ने इस कार्बन पर अटैक किया, आई एम सॉरी, एक हाइड्रोजन इस कार्बन पर अटैक करेगा और ये ओके जाकर इस कार्बन पर अटैक करेगा। तो ये ओके जुड़ गया, ये H यहां जुड़ गया और ये C डबल बॉन्ड O अपनी जगह पे, इसको बोलेंगे potassium formate. This is how potassium formate will be form. अब अगर आपके पास में यहाँ पर दो बेंजल्डिहाइड्स हैं और अगर आपने यहाँ पर कॉन्सेंट्रेटेड NaOH ले लिया, अगेन एक बेंजल्डिहाइड बेंजाइल, बेंजाइल अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा और दूसरे वाले बेंजल्डिहाइड के ऊपर ये ONA अटैक करेगा, ये H और ये OH यहाँ से बाहर, H और OH H2O बन के, और ये ONA यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा और ये बन जाएगा आपका सोडियम बेंजोएट। यार बहुत इजी रिएक्शन है, कुछ खास करना नहीं होता इनके अंदर हम लोगों को। चलो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। लेकिन ये करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको सिखाता हूं जो आप लोगों को स्टार बनाकर लिखनी पड़ेगी, that groups like CHO, C double bond O, C double bond O O H are electron withdrawing groups. कैसे? देखो ये जो तुम्हारा C डबल बॉन्ड O H है, ये क्या करेगा, ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर लेगा, तो साला खुद तो नेगेटिव हो जाएगा और कार्बन को पॉजिटिव कर देगा। अब अगर ये कार्बन आपके बेंजीन रिंग से कनेक्टेड है तो बेंजीन रिंग से इलेक्ट्रॉन खींचेगा, ये भी अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर लेगा तो ये भी बन जाएगा ओ नेगेटिव। और अगर ये इस तरीके से एक बेंजीन रिंग से कनेक्टेड है तो कार्बन हो जाएगा पॉजिटिव, तो ये कार्बन भी बेंजीन रिंग से इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींचने की कोशिश करेगा। यहां पर भी जब इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर लेगा तो ऑक्सीजन बन जाएगा नेगेटिव, कार्बन बन जाएगा पॉजिटिव और ये हो जाएगा OH। और ये अगर बेंजीन रिंग से कनेक्टेड है तो ये भी रिंग से इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश करेगा। तो अब यहां पर क्या होगा, जब आपके बेंजीन रिंग से इस प्रकार का कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच हो जाए, अब यहां पर क्या होगा देखो, अब यहां पर ये कार्बन को रोना आएगा, बोलेगा अरे यार मेरा इलेक्ट्रॉन चला गया, तो ये डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा रिंग का, इसको हेल्प करने के लिए। तो यहां पर ये दोनों कार्बन में तो डबल बॉन्ड आ जाएगा, लेकिन बेचारा ये कार्बन पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। फिर ये डबल बॉन्ड इसके पास आएगा तो ये कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। फिर अगले केस में ये डबल बॉन्ड जब इसके पास आएगा तो बेचारा ये पॉजिटिव हो जाएगा, राइट। और फिर अल्टीमेटली ये डबल बॉन्ड इधर आएगा, ये इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो जाएगा, तो ये एज यूजुअल हो जाएगा। मतलब आपने देखा that because of resonance ortho and para positions जो है it contains a positive charge, it contains a positive charge. अब अगर इसके ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर पॉजिटिव चार्ज है तो क्या एक इलेक्ट्रोफाइल जिसको इलेक्ट्रॉन लविंग ग्रुप है, एक इलेक्ट्रोफाइल जिसको इलेक्ट्रॉन्स पसंद हैं, क्या वो इस ऑर्थो पोजीशन पर, क्या वो इस पैरा पोजीशन पर, या वो इधर से ऑर्थो पोजीशन पे अटैक कर पाएगा? भाई इलेक्ट्रोफाइल तो रिपल्शन फील करने लगेगा, क्योंकि आप देखो ऑर्थो पैरा ऑर्थो पोजीशन पर तो इलेक्ट्रोफाइल है, और सॉरी पॉजिटिव चार्ज है, और पॉजिटिव चार्ज को इलेक्ट्रोफाइल के आते ही रिपल्शन फीलिंग होने लगेगी, तो यहां पर रिपल्शन होने लग जाएगा। तो electrophile can not attack on ortho and para position.
Electrophile can not attack the ortho and para position. तो क्या करे वो? मजबूरी का नाम महात्मा गांधी। बेचारे को मजबूरन ये देखना पड़ेगा कि रेजोनेंस करते वक्त इस बेंजीन रिंग के मेटा पोजीशन पर कोई नहीं है। Therefore it will attack, it will attack the meta position, it will attack the meta position. क्या बात समझ में आई? और इसी वजह से जब आप इस रिएक्शन को देखेंगे, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन को, जब आपने HNO3 को H2SO4 की प्रेजेंस में डाला तो यहां से एक इलेक्ट्रोफाइल NO2 पॉजिटिव निकलेगा। अब वो इलेक्ट्रोफाइल जाके ऑर्थो, ऑर्थो और पैरा पर बोलेगा आ रिपल्शन, रिपल्शन, नहीं लग पाऊंगा। तो फिर ये बेचारा न्यूक्लियोफाइल सोचेगा कि चलो मेटा पे ही लग जाता हूं, इसलिए आपको मेटा नाइट्रोबेंजल्डिहाइड मिलेगा, मेटा नाइट्रो बेंजल्डिहाइड मिलेगा। आया कॉन्सेप्ट समझ में? देख लो, रेजोनेंस को बना लो अपनी किताबों में, चाहो तो रेजोनेंस को अच्छे तरीके से बना लो, क्योंकि ये कार्बोक्सिलिक एसिड में भी काम आएगा। ठीक है, चलो अब चलते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड्स की तरफ। भाई हम सब लोग जानते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड्स मतलब वो ग्रुप जिनमें C double bond O O H होता है। ये फैटी एसिड्स अगर इनकी लॉन्ग चेन हो जाए, there is long chain present in the compound, they becomes fatty acids. अब अगर हम इसकी रिएक्टिविटी की बात करें, आपके कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर ये ग्रुप ऐसा मौजूद होता है। अब अगर ये ऑक्सीजन थोड़ा बदमाश है जो, अगर ये इस डबल बॉन्ड को विड्रॉ कर ले, तो इस ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज और इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो ये कार्बन के ऊपर बिल्कुल पॉजिटिव चार्ज नहीं रहने देगा ये पड़ोसी वाला ऑक्सीजन, तुरंत ये बोलेगा हट निकल यहां से। तो भले ये ऑक्सीजन नेगेटिवली चार्ज्ड है, ये ऑक्सीजन खुद पर पॉजिटिव चार्ज लेकर इसको बैलेंस कर देगा। फिर क्या होगा, फिर ये ऑक्सीजन कर तो देगा गुस्से गुस्से पर, फिर इसकी फट जाएगी, रोएगा, बोलेगा अरे यार ये तो गड़बड़ी हो गई मेरे से, अब मेरे से नहीं हो रहा। तो फिर ये कार्बन बोलेगा अच्छा एक काम कर, ये ले तू तेरा डबल बॉन्ड तोड़, इलेक्ट्रॉन वापस ले, और ये ऊपर वाले का बोलेगा चल रहे ज़्यादा इतराए मत, तो फिर ये वापस इसको इलेक्ट्रॉन दे देगा और ये पहले जैसा हो जाएगा। ठीक है, कोई प्रॉब्लम मेरे प्यारे बच्चों इतने के अंदर किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत? अच्छे तरीके से देख लिया। चलिए अब इसकी मेथड ऑफ प्रिपरेशन की तरफ चलते हैं। तो गाइस अगर आपके पास में प्राइमरी अल्कोहल है या Aldehydes है ना, इससे कार्बोक्सिलिक एसिड बनाया जा सकता है, यू ऑल नो दैट, ये अपन पहले भी सीख चुके हैं। हमने अल्कोहल फिनॉल ईथर नाम के चैप्टर में भी सीखा था कि अगर मेरे पास में कोई प्राइमरी अल्कोहल है उसमें मैं अल्कलाइन के एम एन ओ फोर डालूंगा जो कि एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये बिना aldehyde दिए सीधे मुझे कार्बोक्सिलिक एसिड बनाकर देगा। अगर मेरे पास में एक लॉन्ग चेन अल्कोहल है, एक प्राइमरी अल्कोहल है जिसमें एक लंबी चेन है, तो भी C R three O C R O three plus H two S O four which is also called as Jones reagent. Jones reagent क्या है? Chromium oxide plus H two S O four, ये भी एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये आपको डायरेक्टली कार्बोक्सिलिक एसिड बनाकर। अगर मेरे पास में अल्काइल बेंजीन है तो गाइस जेई में यहां पर कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए एक सवाल आता है जो मैंने यहां पर लिख रखा है, आप लोग ध्यान से सुनेंगे। अगर आपके पास में अल्काइल बेंजीन बोले तो अगर आपके पास में टॉलवीन है और अगर आप इस टॉलवीन का ट्रीटमेंट K M N O four K O H जैसे स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ करते हो तो ये इसको कंप्लीटली ऑक्सीडाइज कर देगा into the potassium carboxylic acid, potassium salt of carboxylic acid. यानी KOH आपने इसीलिए डाला था, यानी आपने क्या करा, सबसे पहले KMnO4 ने इस C में से सारे हाइड्रोजन हटाकर इस C को COO में कन्वर्ट कर दिया, ऑक्सीडेशन हो गया। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है? हाइड्रोजन का रिमूवल होना, तो यहां से हाइड्रोजन का रिमूवल हो गया और ऑक्सीजन का एडिशन हो गया, ठीक है। और एक H था, अभी एक H आना बाकी है, लेकिन उसके पहले क्योंकि आपने यहाँ पर पोटेशियम सॉल्ट ऑफ KOH ले लिया है, क्योंकि यहां पर आप लोगों ने पोटेशियम सॉल्ट ऑफ KOH ले लिया है, ये पोटेशियम इस पर अटैक करके बना देगा COOK। क्या बना देगा? COOK। और जब आप इसका ट्रीटमेंट एसिडिक वाटर के साथ करोगे तो यहां से एक H कनेक्ट हो जाएगा और बना लेगा COOH, और बाकी बचा हुआ OH इस K के साथ KOH बन के वापस से बाहर हो जाएगा। लेकिन अब बच्चों के मन में सवाल और कंफ्यूजन यहां क्रिएट होता है कि अगर मेरे पास में एक लॉन्ग चेन कंपाउंड आ जाए, अगर मेरे पास में फिनाइल प्रोपेन आ जाए, वन फिनाइल प्रोपेन आ जाए, तो क्या ये वाला कार्बन COOK में कन्वर्ट होगा? तो हम बोलेंगे नहीं, वो कार्बन जो आपके बेंजीन रिंग से डायरेक्टली कनेक्टेड है, it will be converted to COOK by oxidation, by oxidation. तो जब आप इसको KMnO4 KOH के साथ ट्रीट करोगे तो भले ही कितनी भी लंबी चेन हो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, ये चेन यहां से टूट के अलग हो जाएगी और ये आपका जो CH2 है ये COOK में बदलेगा, एसिडिक वाटर के साथ ट्रीट करेंगे तो ये COOH में कन्वर्ट। अगर आपने यहाँ पर नाइट्राइल और अमाइड ले लिए हैं, वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट, आपने नाइट्राइल का treatment in presence of acidic catalyst या बेसिक कैटलिस्ट कुछ भी ले लो, ट्रीटमेंट करना है वाटर के साथ, तो वाटर का ऑक्सीजन जाकर कार्बन पर और ये दोनों हाइड्रोजन जाकर नाइट्रोजन पे कनेक्ट करेंगे तो हो जाएगा R C double bond O N H two which becomes your amide. ये बन गया आपका अमाइड। तो आपने आपके नाइट्राइल से अमाइड कितना इजीली कन्वर्ट कर लिया। अब आप आपके इस अमाइड का ट्रीटमेंट एसिडिक या बेसिक कैटलिस्ट के साथ करोगे तो क्या होगा? सिंपली आप यहां पर इस्तेमाल करेंगे वाटर। वाटर टूटेगा H plus and OH negative के अंदर, तो यही है वो H plus and OH negative. ये H plus जाकर नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन करेगा, ये H plus ऐसा बाहर निकलेगा, NH2 ऐसा बाहर निकलेगा, NH2 अपने इलेक्ट्रॉन के साथ साथ कार्बन के इलेक्ट्रॉन को लेके बाहर निकलेगा, इस N को लेगा और यहां पर बन जाएगा NH3। और यहां पर जो OH नेगेटिव है, यहां पर कार्बन पॉजिटिव हो गया, इस पर अटैक करके बना लेगा RCOOH। जैसे अगर आपने यहाँ पर इथेनामाइड ले लिया, नाइट्राइल से तो रिएक्शन आ गई, नाइट्राइल से अमाइड बना, अमाइड से कार्बोक्सिलिक एसिड। अब अगर सीधे तुम्हारे पास में अमाइड है तो कुछ भी नहीं करना, वही एसिड की प्रेजेंस में वाटर लेना है, ये नाइट्रोजन इस तरीके से टूटेगा, कार्बन को पॉजिटिव बना देगा, खुद नेगेटिव बन के जाएगा, वाटर के H प्लस को लेके अमोनिया बनाएगा, वाटर का जो OH नेगेटिव बचेगा वो इस कार्बन पर अटैक करके इसको CH3C double bond O OH में कन्वर्ट कर देगा।
फिर ये benzene C double bond O N H two का ट्रीटमेंट जब आप वापस से एच टू ओ के साथ करोगे इन प्रेजेंस ऑफ एसिड, तो वही एक हाइड्रोजन इसके साथ मिलकर एन एच थ्री बना लेगा और एक ओ एच इस पर कनेक्ट होकर C O O H benzoic acid बना लेगा। बहुत इजी रिएक्शंस है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, अब यहां पर ये कार्बोक्सिलिक एसिड्स बनाने के लिए अगर आप यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड का भी इस्तेमाल करेंगे तो भी रिएक्टिविटी हो जाएगी, because Grignard reagent is very reactive. ये बहुत रिएक्टिव है, हाइपर रिएक्टिव है। तो यहां पर क्या होगा, आपका आर इस कार्बन पर और आपका Mg इस ऑक्सीजन पर अटैक करेगा in presence of dry ether, तो ये बन जाएगा C डबल बॉन्ड O, ये वाला, ये वाले ऑक्सीजन से ओ एम जी एक्स लग जाएगा और ये आर इस कार्बन पर अटैक करके जुड़ जाएगा। तो हो गया R C double bond O M G X. Acidic water की प्रेजेंस में जब आप इसे हीट करोगे तो ये बन जाएगा R C double bond O और ये ओ, वाटर में से जो एच निकला वो एच इधर कनेक्ट होकर बना लेगा आर सी ओ ओ एच, और जो वाटर का ओ एच बचा वो ओ एच इस एम जी एक्स के साथ कनेक्ट करके बना लेगा एम जी ओ एच एक्स। देखो जरा इसको ध्यान से, अच्छे तरीके से देखो, फिर अपन चलते हैं। अब हम असाइल हैलाइड या एनहाइड्राइड्स की बात करेंगे। तो R C double bond O C L का ट्रीटमेंट अगर आपने वाटर के साथ किया तो क्या हुआ, बहुत गंदा, एच और सी एल, एच और ओ एच टूटा, ये एच सी एल के साथ एच सी एल बन के बाहर, ये ओ एच कार्बन के साथ आर सी ओ ओ एच बन के तैयार। अगर आपने यहाँ पर एन ए ओ एच ले लिया तो ये एच सी एल के साथ एच सी एल बन के बाहर और ये O N A, O N A carbon के साथ कनेक्ट होकर R C O O N A बन गया। अब आपने इसका ट्रीटमेंट वाटर के साथ किया तो एन ए और यहां से ओ एच, एन ए ओ एच बन के बाहर और ये आर सी ओ ओ और ये आर सी ओ ओ वाटर के एच को लेकर आर सी ओ ओ एच बन के बाहर। भाई वाटर टूटा था ना एच और ओ एच में, तो ये एन ए ओ एच के साथ बाहर और ये एच इस कार्बन पे कनेक्ट होकर आर सी ओ ओ एच बना लेगा। इजी, लल्लू सी रिएक्शन, चप्पू सी रिएक्शन। यहां देखो, अगर तुम्हारे पास में benzene ring C double bond O O C double bond O benzene, यानी कि आपके पास एक एरोमेटिक ईस्टर है, इसको बोलेंगे बेंजोइक एनहाइड्राइड। क्या बोलेंगे? Benzoic anhydride, which is a kind of aromatic ester. तो जब आप वाटर के साथ ट्रीट करोगे तो ये ऐसा टूट जाएगा। वाटर का H और OH जब इसको तोड़ेगा तो वाटर का H इसके साथ कनेक्ट होकर benzene ring C double bond O OH बना लेगा और ये OH इससे कनेक्ट होकर वापस से benzene ring C double bond OH बना लेगा। तो आपको यहाँ पर 2 moles of benzene ring C double bond O OH यानी बेंजोइक एसिड मिलेगा।
आई बात समझ में? लेकिन अगर आपके पास में यहां पर इथाइल ब्यूटेनोएट आ जाए, इथाइल ब्यूटेनोएट आ जाए, यानी ये आपका इथाइल वाला पोर्शन हो गया है ना, और नहीं अरे मैंने इसका नाम गलत लिख दिया, सॉरी, नॉट इथाइल ब्यूटेनोएट। अरे मैं क्या कर रहा हूँ, क्या गुंडा बनूंगा रे मैं, क्या गुंडा बनूंगा रे मैं। इसको बोलेंगे बेंजोइक इथेनोइक एनहाइड्राइड, सॉरी क्योंकि ये पूरा बेंजोइक है तो बेंजोइक, ये पूरा इथेनोइक एनहाइड्राइड। जब आप इसका ट्रीटमेंट वाटर के साथ करेंगे तो भाई ये भी ऐसा ही टूटेगा, वाटर का H C H three C O H बना देगा और वाटर का ओ एच इससे कनेक्ट होकर इसको बेंजोइक एसिड बना देगा। As simple as that, so beautiful, so elegant, just looking like a wow. बहुत बढ़िया। अब ईस्टर की बात करते हैं। ईस्टर में अगेन आपने यहाँ पर बेंजीन रिंग ले लिया, C double bond O O C two H five ले लिया, आपने इसको एसिड की प्रेजेंस में एच टू ओ के साथ रिएक्ट कराया। गाइस आई एम सॉरी, मैंने क्या इसको ईस्टर बोल दिया क्या? Sorry sorry sorry, this is not ester. यहाँ पर अगर सिर्फ आर होता तो ester, this is anhydrides. I am sorry guys, अगर मैंने गलती से इसको ईस्टर बोल दिया हो तो प्लीज माफ करना, दिस इज नॉट ईस्टर, वो फ्लो फ्लो में बोल गया मैं, आई एम सॉरी। ईस्टर अब आया है, that is R C double bond O O R, that is your ester. तो जब आपने अपने बेंजीन रिंग का treatment C double bond O O C two H five के साथ किया इन प्रेजेंस ऑफ एसिड, तो ये इस तरीके से टूट गया। वाटर का ओ एच इस पर कनेक्ट होकर इसको बेंजोइक एसिड बनाएगा, वाटर का एच इस पर कनेक्ट होकर इसको सी टू एच फाइव बनाएगा। इजी है ना, आ गया सबको? जब आपके पास में वापस एक बड़ा ईस्टर आ जाए और अगर आपने एन ए ओ एच का इस्तेमाल कर लिया तो यहां पर क्या होगा, यहां पर सी टू एच फाइव इस तरीके से अलग हो जाएगा और एन ए ओ एच के ओ एच के साथ मिलकर C two H five O H बना लेगा, और ये Na इस ऑक्सीजन के साथ कनेक्ट होकर C H three C H two C H two C O O N A बना लेगा। अब आप इसका ट्रीटमेंट जब वाटर के साथ करोगे तो वाटर का ओ एच इस Na को लेकर वापस से एन ए ओ एच बना लेगा और ये H इस ऑक्सीजन पर कनेक्ट होकर इसको एक बड़ी लॉन्ग चेन बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट कर।
अब गाइस चलो केमिकल रिएक्शंस की तरफ बढ़ते हैं, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो अगर आप लोगों को केमिकल रिएक्शन की तरफ चलना है और उसके पहले अगर आप एक छोटा सा ब्रेक चाहते हो तो प्लीज टेक अ ब्रेक, मेरे को कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आप आराम से वीडियो पॉज कर लो एंड, uh, आराम से अभी तक मैंने जितना पढ़ाया है उसको अपनी कॉपीज में, नोटबुक्स में देख लो, रिवाइज कर लो और कोई डाउट आ रहा हो तो पूछ लो, क्योंकि अब हमारा चैप्टर कुछ ज्यादा नहीं बचा है। We are heading towards the end of the chapter. तो आराम से जरा देख लो इसको अच्छे तरीके से, कोई प्रॉब्लम आ रही हो, कोई दिक्कत आ रही हो तो यू गाइस कैन आस्क। चलो तो फिर केमिकल रिएक्शंस की तरफ चलते हैं और यहां पर हम देखेंगे कि हमारा जो कार्बोक्सिलिक एसिड है, यहां पर हम उसके अंदर सबसे पहले ऐसी केमिकल रिएक्शन देखेंगे जिसमें कि ये OH के बॉन्ड का क्लीवेज हो रहा, जिसमें सबसे पहली रिएक्शन आती है एसिडिटी। भाई पूरी दुनिया जानती है तो एसिडिक नेचर के होते हैं। तो यहां पर जब आपके इस कार्बोक्सिलिक एसिड के ये O और H में से ये बॉन्ड टूटेगा, तो क्योंकि आपने यहां पर दो मोल्स लिए हैं तो यहां से टू एच, एच टू बन के बाहर, और ये दो सोडियम हाइड्रोजन की जगह लेकर two moles of R C O O N N, sodium salt of carboxylic acid बना लेंगे। यानी ये बन गया सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस रिलीज हो गई। भाई अगर कोई भी चीज एसिड है तो वो मेटल के साथ में सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस ही देती है। आगे देखो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी होती हुई नजर आ रही है। यहां पर आप देख रहे हो कि आर सी ओ ओ एच का ट्रीटमेंट अगर आप एन ए ओ एच के साथ करोगे तो यहां से H, यहां से O H, H O H, water बन के बाहर, और ये सोडियम इस ऑक्सीजन पर कनेक्ट होकर आर सी ओ ओ एन यानी sodium salt of carboxylic acid बना देगा। इनफैक्ट कार्बोक्सिलिक एसिड इतने ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं that they even reacts with salts like NaHCO3। समझ में आ रही बात? यानी सॉल्ट भी नहीं, ये बहुत ज्यादा वीकर बेसेस होते हैं, यानी इतने ज्यादा कमजोर बेस होते हैं तो भी उसके साथ रिएक्शन कर जाते हैं। आपने ये फिनोमिनन फिनॉल या अल्कोहल में नहीं देखा था, इसीलिए मैं यहां पर देखूंगा दैट ये phenomenon is not observed in phenol और इन अल्कोहल।
तो जब आर सी ओ एच का ट्रीटमेंट N H C O three के साथ करोगे तो ये Na इसके H को हटाकर जुड़ जाएगा और बन जाएगा R C O O N A। ये H, ये H और एक ऑक्सीजन H2O बन के बाहर। अब क्योंकि CO3 में से एक ऑक्सीजन जा चुका है, CO2 बन के ये भी बाहर। इजी रिएक्शन। अब यहां पर कुछ इंटरेस्टिंग बात करना शुरू करते हैं, मजेदार बात है। जब आपके पास में R C double bond O O H है और जब आप उसका ट्रीटमेंट वाटर के साथ करोगे तो H3O पॉजिटिव बाहर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये अपना प्रोटॉन इसको डोनेट कर देगा। तब ये बन जाएगा R C double bond O और O के ऊपर तीन लोन पेयर होने की वजह से एक नेगेटिव चार्ज। अब क्या होगा? अब यहां पर रेजोनेंस होगा। अब यहां पर रेजोनेंस होने की वजह से देखिए क्या होगा, यहां पर ये डबल बॉन्ड मतलब ये ऑक्सीजन इस डबल बॉन्ड को अपनी ओर विड्रॉ करेगा, तो ये नेगेटिव चार्ज इधर चला जाएगा। तो यहां पर यू विल ऑब्जर्व कि आर सी ऑक्सीजन पर एक नेगेटिव चार्ज आ गया क्योंकि उसने एक लोन पेयर को विड्रॉ कर लिया है, और अब इस ऑक्सीजन पर आपको एक डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन होता हुआ नजर आया। तो यहां पर आपने देखा कि स्ट्रक्चर नंबर वन में negative charge is on this oxygen and structure number two में negative charge is on this oxygen. तो बिकॉज ऑफ रेजोनेंस यहां पर हम लिखेंगे दैट बिकॉज ऑफ रेजोनेंस जो आपका कार्बोक्सिलेट एनायन है, जो आपका कार्बोक्सिलेट एनायन है, इट गेट्स स्टेबलाइज्ड। अब समझ में आया कि why carboxylic acids are strong acids, क्योंकि कार्बोक्सिलिक एसिड को पता है कि अगर मेरा ये H चला भी गया H प्लस बन के, और अगर मैं कार्बोक्सिलेट एनायन बन भी गया तो मैं रेजोनेंस करके खुद को स्टेबलाइज कर सकता हूं। मैंने अगर सोचो मैं अभी वेदांतु पे काम कर रहा हूं और वेदांतु पे मेरी अच्छी सैलरी है, अब अगर मुझे कोई बोले कि भाई मैंने अभी अभी कोचिंग शुरू करी है और अभी अभी मैंने उसका यूट्यूब चैनल बनाया है और उस पर अभी सौ सब्सक्राइबर्स हैं और आपको उस पर पढ़ाना है, मैं बोलूँगा अच्छा मेरे को ऐसा टीचर तुम्हारे पास आना है क्या? वो बोलेगा हाँ आपको मैं ऐसा टीचर रखूंगा, कोई को फाउंडर, कोई ओनर, या आप ग्रेविटी सर्कल के ओनर हैं, आप Mritunjay पंड्या हैं, आप बहुत फेमस केमिस्ट्री टीचर हैं, इनसे मुझे मतलब नहीं है, मैं आपको ऐसा टीचर रखूंगा और आपको पचास हजार रुपये महीना तनख्वाह दूंगा। तो बोलूंगा यार सैलरी भी कम कर रहा है, नया स्टार्टअप है, चैनल भी छोटा है।
मैं अभी वेदांतु पर स्टेबल हूं, चैनल भी बड़ा है, वेदांतु ग्रुप भी बड़ा है, सैलरी भी अच्छी है, तो क्या मैं रिस्क लूं? वेदांतु मेरी इज्जत भी कर रहा है, Mritunjay sir मान रहा है, ग्रेविटी सर्कल का ओनर मान रहा है, भैया फेमस केमिस्ट्री टीचर मान रहा है, ये तो वो भी नहीं मान रहा है। तो क्या मैं एक मोर स्टेबल से लेस स्टेबल की तरफ बढ़ूं? अगर वो मुझे को फाउंडर बनाता, अगर वो मुझे परसेंटेज शेयरिंग करता, अगर वो मुझे बोलता कि अपन कहीं से फंडिंग रेज करेंगे 100 करोड़ की और फिर आप को फाउंडर बनोगे, आपको सैलरी मिलेगी 1 करोड़ रुपए, तो भाई मैं जाता स्टार्टअप की तरफ। अभी क्यों जाऊं मैं? तो मैं मना कर दूंगा क्योंकि मुझे मेरी स्टेबिलिटी नहीं दिख रही है। लेकिन अगर मुझे कोई ऐसा ऑफर मिल जाए कि उसका चैनल भी 10 मिलियन सब्सक्राइबर वाला है और वो अब अपना प्लेटफॉर्म बना रहा है, मेरे को एज अ को फाउंडर चाहता है, उसके बाद में 1000 करोड़ की फंडिंग है, मेरी सैलरी 6 करोड़ रुपए साल की रहेगी, 50 लाख रुपए महीना, तो, तो मैं भाग के जाऊंगा। मुझे लगेगा भाई मोर स्टेबल, तो मैं रिस्क लूंगा वेदांतु छोड़ने का, वरना मैं वेदांतु छोड़ने का रिस्क क्यों लूंगा भाई? बात समझ में आ रही है? एग्जाम्पल था, मजाक, ना तो कोई नीचे वाले ने ऑफर दिया है, ना तो कोई ऊपर वाले ने ऑफर दिया है, वेदांतु ने ऑफर दिया है, समझ रहे हो? तो यहाँ पर कार्बोक्सिलिक एसिड को पता है कि अगर मैं प्रोटॉन छोड़ दूंगा तो मैं अनस्टेबल हो सकता हूं, लेकिन मेरे को स्टेबलाइज करने के लिए रेजोनेंस है, मतलब मैं अनस्टेबल नहीं होऊंगा, तो छोड़ देगा। लेकिन क्या अल्कोहल के पास में ये सिनेरियो था? अल्कोहल जब अपना H प्लस छोड़ेगा तो इस अल्कोहल को स्टेबलाइज करने के लिए कोई रेजोनेंस नहीं हो रहा था, इसलिए alcohol is always less acidic than carboxylic acid. यहां पर गाइस एक इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बनाएंगे इस इक्वेशन का। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट में H3O पॉजिटिव आएगा और RCOO नेगेटिव आएगा, इस तरीके से, और यहां नीचे आ जाएगा RCOOH और H2O। इस तरीके से आप किसी भी केमिकल रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकाल सकते हैं। लेकिन आप जानते हो कि यहां पर वाटर जो है ये हमेशा एक्सेस में भी हो सकता है, तो यहां पर अगर आप इस वाटर को इक्विलिब्रियम कांस्टेंट में मल्टीप्लाई कर दें, तो equilibrium constant multiply by concentration of water will give you Ka. Ka का मतलब होता है acid dissociation constant. Acid dissociation constant क्या होता है इसका मतलब? Acid dissociation constant. तो यहां पर अगर आप अब नई इक्वेशन लिखोगे तो ये हो जाएगी Ka H3O positive RCOO negative upon RCOOH।
आई बात समझ में? That is acid dissociation constant. यहां तक बात समझ में आई? सर इससे होगा क्या, अगर मैंने इसकी वैल्यू निकाल ली, मतलब अगर मैंने इसका कॉन्सेंट्रेशन रख दिया लाइक 0.1 मोल्स पर लीटर, इसका कॉन्सेंट्रेशन रख दिया 0.1 मोल्स पर लीटर, इसका कॉन्सेंट्रेशन रख दिया 0.2 मोल्स पर लीटर, इससे मुझे जो के की वैल्यू मिली उससे होगा क्या, मैं इस के ए की वैल्यू का इस्तेमाल करूंगा, मैं इस के ए की वैल्यू का इस्तेमाल करूंगा नेगेटिव लॉग बेस 10 के ए में, और जब मैं इसका नेगेटिव लॉग निकालूंगा तो मुझे वैल्यू मिलेगी पी के ए की। अब ये पी के ए की वैल्यू क्या होगी, पी के ए की वैल्यू हमें हेल्प करेगी, it helps to determine, it helps to determine the strength of an acid. कैसे? सिंपल सी बात है, लोअर द वैल्यू, ध्यान रखना इस पर बहुत क्वेश्चन आते हैं जेई में, lower the value of P K A higher the acidity, higher the acidity. तो सर आपने जो के ए की वैल्यू है इसका डायरेक्टली नेगेटिव लॉग क्यों निकाला, आपने सिंपल के ए की वैल्यू से ही हमें क्यों नहीं बताया? क्योंकि बेटा के ए की वैल्यू इतनी लोअर आती है, इतनी कॉम्प्लिकेटेड आती है, one point zero point zero zero one six seven eight into ten to the power minus ten moles per litre. अब ऐसी वैल्यू से आप कैसे प्रेडिक्ट करोगे स्ट्रेंथ? तो कुछ सिंपलेस्ट फॉर्म होना चाहिए, इसलिए हमने उसको पीके में कन्वर्ट करके सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। तो आप देखोगे कि अगर HCl के पीके की वैल्यू की बात करूं तो वो माइनस सेवन होता है, माइनस सेवन, जितनी छोटी वैल्यू उतना स्ट्रॉन्ग, इसलिए HCl is very strong. Organic chemistry का एक सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड होता है ट्राइफ्लोरोएसेटिक एसिड, ट्राइफ्लोरोएसेटिक एसिड, जिसके पीके की वैल्यू 0.23 होती है, वेरी एसिड। फिर बेंजोइक एसिड की 4.19, थोड़ी एसिडिटी कम हो गई, और एसिटिक एसिड की 4.76, एसिडिटी और कम हो गई। ध्यान रखना अगर आपके पीके की वैल्यू 1 से छोटी होती है मतलब स्ट्रॉन्ग एसिड है, मतलब ये भी स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये भी स्ट्रॉन्ग एसिड है। लेकिन अगर पीके की वैल्यू 1 टू 5 आती है तो वो मॉडरेट एसिड होता है, 5 टू 15 के बीच में होती है तो वो वीक, और अगर लेस देन 15 होती है तो वो very weak acid, very very weak acid हो जाता है। तो हमेशा ध्यान रखना कार्बोक्सिलिक एसिड मिनरल एसिड्स के मुकाबले तो वीक है, लेकिन अल्कोहल फिनॉल के मुकाबले बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है।
ठीक है, कोई प्रॉब्लम यहां पर, कोई परेशानी किसी भी तरीके की? ठीक है, अब यहां पर एक सवाल आता है that why phenols are less acidic than carboxylic acid. आप सब लोग जानते हो कि जो आपका फिनॉल होगा, अगर फिनॉल अपना इलेक्ट्रॉन पेयर ऑक्सीजन का गेन कर ले और H प्लस को बाहर निकाल दे तो ये बन जाएगा आपका फेनॉक्साइड आयन, और ये फेनॉक्साइड आयन रेजोनेंस करता है। भाई हम लोग ये सब भूल गए क्या कि फिनॉल ज्यादा एसिडिक है अल्कोहल से, क्योंकि फिनॉल रेजोनेंस कर पाता है, अल्कोहल रेजोनेंस नहीं कर पाता है। इसलिए मैंने अल्कोहल को कार्बोक्सिलिक एसिड से कंपेयर नहीं करा, मैंने फिनॉल को करा, फिनॉल जो कि एसिडिक है। तो आप लोग सब जानते हैं कि फिनॉल के अंदर क्या होगा, रेजोनेंस, ये अपना लोन पेयर इधर डोनेट कर देगा तो ये इधर आ जाएगा। तो पहले केस में आपको नेगेटिव चार्ज इधर देखने को मिलेगा इस कार्बन पर, अगले केस में आपको नेगेटिव चार्ज इधर देखने को मिलेगा, और उसके अगले केस में आप लोगों को जो नेगेटिव चार्ज है वो इधर देखने को मिलेगा। तो technically you are observing resonance, technically you are observing resonance, यानी फिनॉक्साइड आयन को स्टेबलाइज करने के लिए रेजोनेंस हो रहा है। लेकिन यहां पर एक प्रॉब्लम है, क्या? यहां पर ये जो नेगेटिव चार्ज इकट्ठा हो रहा है, यहां जो नेगेटिव चार्ज इकट्ठा हो रहा है और यहां जो नेगेटिव चार्ज इकट्ठा हो रहा है, ये कार्बन पर हो रहा है, which is not an electronegative element, जिसे इलेक्ट्रॉन को होल्ड करने की, जिसे इलेक्ट्रॉन को अपने पास रखने की बिल्कुल भी इच्छा नहीं होती, वो कभी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट नहीं करता। कार्बन मोस्टली इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है। तो एक ऐसा एटम जिसे इलेक्ट्रॉन रखना नहीं देना होता है, अगर तुम उस पर नेगेटिव चार्ज की डेंसिटी बढ़ा दोगे तो वो कंपैरेटिवली अनकंफर्टेबल फील करेगा। तो यहां पर रीजन यही होगा that being resonating the negative charge is accumulated on a less electronegative atom that is carbon.
क्या ये बात समझ में आई प्यारे बच्चों? क्या ये बात आप लोगों को समझ में आई? क्या इसके अंदर कोई दिक्कत, क्या इसके अंदर कोई परेशानी? लेकिन अगर मैं कार्बोक्सिलिक एसिड की बात करूं तो कार्बोक्सिलिक एसिड में भी रेजोनेंस हो रहा है, लेकिन नेगेटिव चार्ज कहां है? पहले ये वाले ऑक्सीजन पर और बाद में ये वाले ऑक्सीजन पर। यानी रेजोनेंस करते वक्त कार्बोक्सिलिक एसिड में जो नेगेटिव चार्ज की डेंसिटी बढ़ती है, जो नेगेटिव चार्ज की डेंसिटी एक्यूमुलेट होती है, इकट्ठा होती है, वो ऑक्सीजन पर होती है, which are always electronegative, which are always more and more electronegative. तो यहां पर आप लोगों को रेजोनेंस वाले केस में क्या देखना पड़ेगा? But in case of carboxylic acid, but in carboxylic acid the negative charge is accumulated on oxygen which is electronegative, that is it is more stable than phenol. इसीलिए ये फिनॉल से, इसीलिए ये फिनॉल से ज्यादा स्टेबल है। और क्योंकि कार्बोक्सिलिक एसिड रेजोनेंस करते वक्त इस फिनॉल से ज्यादा स्टेबल है, इसीलिए ये ज्यादा एसिडिक है, इसीलिए ये ज्यादा एसिडिक। ठीक है, अब एक बात मुझे बताओ कि आपका यहां पर कार्बन है, यहां पर ऑक्सीजन है, यहां पर ऑक्सीजन है और इसके बीच में रेजोनेंस चल रहा है, यानी इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इन दोनों ऑक्सीजन्स में हो रही है। अगर मैं इससे एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा दूं जो इसके इलेक्ट्रॉन्स को अपनी ओर खींच के ले जाए, तो यार इस नेगेटिव चार्ज की डेंसिटी जो कार्बन पर इकट्ठा हो सकती थी, भाई नेगेटिव चार्ज इस ऑक्सीजन ने इस कार्बन पे फेंका, कार्बन ने ऑक्सीजन पे फेंका, तो देखने वाले को लगा कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज है, पर वो नेगेटिव इलेक्ट्रॉन पास होते हुए कार्बन से जा रहा है। तो अगर आप कार्बन के ऊपर एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा दो तो it basically stabilizes the group, it basically stabilizes the it basically stabilizes the carboxylate anion, और इस वजह से स्ट्रेंथ ऑफ एसिड, इस वजह से स्ट्रेंथ ऑफ एसिड जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। लेकिन वहीं अगर आपने एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप इस गरीब कार्बन पर लगा दिया तो बेटा इस कार्बन की वाट लग जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन खेल रहे हैं और इस वजह से इस कार्बन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ जाएगी और इस वजह से it destabilizes, it destabilizes the carboxylate anion और इस वजह से स्ट्रेंथ ऑफ एसिड जो है वो डिक्रीज हो जाएगी। ठीक है, तो गाइस आपके सामने ये स्ट्रेंथ ऑफ एसिड का एसिडिटी ऑर्डर में लेकर आया हूं। देखो सबसे ज्यादा एसिडिक ग्रुप होगा सी एफ थ्री, यानी अगर आपके कार्बोक्सिलिक एसिड में एक सी एफ थ्री अटैच हो जाए तो ये उसकी एसिडिटी बढ़ा देगा। क्यों? क्योंकि ये बेस्ट इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, क्योंकि इसके अंदर तीन फ्लोरीन अटैच्ड है। देन आपका N O two, then C N, then fluorine, chlorine, bromine, iodine और सबसे कम फिनॉल। तो गाइज आप देखो C F three C O H trifluoroacetic acid सबसे ज्यादा एसिडिक है, उससे कम ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड, फिर डाइक्लोरोएसिटिक एसिड, फिर टू नाइट्रो एसिटिक एसिड, फिर टू साइनो एसिटिक एसिड, फिर one fluoroacetic acid, one chloroacetic acid, one bromo acetic acid, formic acid, <clears throat> three chloro propanoic acid, then benzoic acid, then one phenyl ethanoic acid, then आपका सिंपल एसिटिक एसिड और सबसे कम प्रोपेनोइक एसिड। तो जैसे जैसे ग्रुप्स लगा दोगे ये, जैसे जैसे ग्रुप्स लगा दोगे ये एसिडिटी बढ़ जाएगी। ठीक है, अब एक बात और ध्यान रखेंगे कि कभी-कभी direct attachment such as phenyl और vinyl to carboxylic acid increases the acidity. क्यों भैया ऐसा क्यों? क्योंकि बेटा आपका फिनाइल ग्रुप हो या आपका विनाइल ग्रुप हो, विनाइल ग्रुप मतलब आपका कार्बन जो कि एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है, उससे आपका फंक्शनल ग्रुप जुड़ जाए। तो यहां पर क्या होगा, अगर ये ऑक्सीजन अपने लोन पेयर को खींचेगा तो ये डबल बॉन्ड अपना इस पर ट्रांसफर कर देगा और खुद पॉजिटिव हो जाएगा और उसको नेगेटिव कर देगा। तो यहां पर भी रेजोनेंस है, तो यहां पर भी बिकॉज ऑफ रेजोनेंस ये मॉलिक्यूल भी इस प्रोटॉन को छोड़ने के बाद अपने आप को स्टेबलाइज कर सकता है।
इस वजह से ये भी अच्छा एसिडिक नेचर का होगा। This is because of electronegativity of sp2 hybridized carbon to which carbonyl carbon is attached. Then the presence of electron withdrawing group on the phenyl of aromatic carboxylic acid increases the acidity. और यहां पर हमने क्या करा, कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर तीन प्रकार के ग्रुप लगाए। पहले में मैंने इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगाया OCH3, ये इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, तो देखो pKa की वैल्यू बढ़ गई 4.46। अगर मैंने यहाँ पर कोई ग्रुप नहीं लगाया तो वैल्यू कम हो गई 4.19, एसिडिक हो गया, एसिडिटी बढ़ गई। pKa की वैल्यू कम होगी तो एसिडिटी बढ़ेगी। और जैसे ही मैंने इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाया NO2, pKa की वैल्यू और छोटी हो गई 3.4। चलिए अब हम लोग और कुछ रिएक्शंस देखेंगे, लेकिन अब रिएक्शंस देखेंगे जिसमें कार्बोक्सिलिक एसिड का कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड टूटेगा। सबसे पहले एनहाइड्राइड का formation, CH3COOH, CH3COOH in presence of acid heat करो या P2O5 हीट करो। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर ये कार्बन का ये OH अलग हो जाएगा और यहां से ये H अलग हो जाएगा, तो ये H और ये OH वाटर बन के बाहर, और अब ये ऑक्सीजन डायरेक्टली इस कार्बन से कनेक्ट होकर आपको एसिड एनहाइड्राइड बनाकर दे देगा। अगली chemical reaction is a very बकवास केमिकल रिएक्शन, एस्टरीफिकेशन, तुम 50 बार पढ़ चुके हो। RCOOH का ROH के साथ में ट्रीटमेंट, तो यहां से OH अलग होगा, यहां से H अलग होगा, OH H मिलकर वाटर बन के बाहर, ये OR इस पर अटैक करके RCOOR बना लेगा। लेकिन इसका मैकेनिज्म पढ़ना बहुत जरूरी है। तो देखो RC डबल बॉन्ड OH आपके कार्बोक्सिलिक एसिड पर पहले प्रोटॉन अटैक करेगा, प्रोटॉन के अटैक करने से ये OH पॉजिटिव हो जाएगा। अब तुरंत इसको देखकर ये ऑक्सीजन अपना लोन पेयर लेकर इस कार्बन पर अटैक कर देगा और ये कार्बन का डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा, ये कार्बन का डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा, तभी कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आने लगेगा, तभी ये OH इस पर अटैक करेगा। जब OH इस पर अटैक करेगा तो ये हो जाएगा आपका R C O H O H O H O H C R. और अब ये जो आपका ओ आर है, ओ आर, तो ये ऑक्सीजन इस कार्बन से कनेक्ट हुआ, तो ये ऑक्सीजन, ये आर और ये एच। अब क्योंकि ये ऑक्सीजन ने अपना लोन पेयर इस कार्बन को दिया है, इस पर आ गया पॉजिटिव चार्ज। तो अब क्या होगा, ये वाला जो प्रोटॉन है इसके इलेक्ट्रॉन को ये ऑक्सीजन अपनी ओर खींचेगा, तो देखो खींच के ये बन गया नॉर्मल, लेकिन बेटा ये जो प्रोटॉन यहां से निकलेगा इसका बॉन्ड टूटने के बाद ये इसके पड़ोसी वाले OH पर जाकर ही चिपक जाएगा ये।
अब इस ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो अब ये ऑक्सीजन क्या करेगा, इस बॉन्ड को तोड़ेगा और खुद वाटर बन के बाहर निकल जाएगा। अब जब ये इस बॉन्ड को तोड़ेगा तो बेटा कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, तो इस कार्बन के पॉजिटिव चार्ज को कम करने के लिए ये ऑक्सीजन अपना लोन पेयर नीचे भेज देगा। तो ये आर सी ओ आर जैसा था वैसा हो गया, लेकिन अब ये ओ एच पर ऑक्सीजन पर एक पॉजिटिव चार्ज आ गया और यहाँ एक डबल बॉन्ड बन गया। तो अब क्या होगा, अब ये ऑक्सीजन बोलेगा सब जाओ भाड़ में, मैं इस हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को खींच रहा हूँ और इस हाइड्रोजन को लात मार के बाहर निकाल। तो ये हाइड्रोजन लात मार के बाहर और ये बन गया आपका R C double bond O O R, that is your ester. तो इस तरीके से आप कार्बोक्सिलिक एसिड का और अल्कोहल का प्रोटॉन की प्रेजेंस में इस्तेमाल करके ईस्टर बनाएंगे। दिखने में केमिकल रिएक्शन कितनी इजी है, पर असलियत में ससुरी बहुत डिफिकल्ट। चलिए reaction with ammonia, C H three C O H with N H three, ये एन एच थ्री इस पर अटैक करके C O O negative N H four positive बना लेगा, इसको बोलेंगे अमोनियम एसीटेट। और जब इस अमोनियम एसीटेट को आप हीट करोगे इन प्रेजेंस ऑफ वाटर, तो यहां से दो हाइड्रोजन, यहां से एक ऑक्सीजन को लेकर वाटर बन के बाहर। अब यहाँ पर C H three C O N H two बचा, तो ये हो गया C H three C O N H two acetamide. Benzene ring के ऊपर सी ओ एच एन एच थ्री है, ये इस पर जाकर अटैक करेगा, ये बन जाएगा आपका अमोनियम बेंजोएट। अमोनियम बेंजोएट, आपने जब अमोनियम बेंजोएट को हीट करा तो ये दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन को लेकर वाटर बन के बाहर, बेंजीन रिंग पर सी ओ एन एच टू, ये बन गया आपका benzamide. It becomes your benzamide. अब जो रिएक्शन बताने वाला हूं ये जेई में तीन से चार बार तो अभी लेटेस्ट में ही पूछी जा चुकी है, that is production of phthalimide from carboxylic acid. तो अब यहां पर डाई सब्स्टिट्यूटेड कार्बोक्सिलिक एसिड लोगे, इसका ट्रीटमेंट जब आप अमोनिया के साथ करोगे, अमोनिया के दो मोल्स के साथ, एक अमोनिया इधर और एक अमोनिया इधर, तो ये बन गया अमोनियम थैलेट। इसको क्या बोलेंगे, अमोनियम थैलेट। अब जब आप इस अमोनियम थैलेट को हीट करोगे तो दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन, वाटर बन के बाहर, ये हो गया C O N H two, C O N H two, ये हो गया आपका थैलामाइड। इसका मुंह खुला हुआ है, मुंह खुला हुआ है तो थैलामाइड, थैला थैला, थैले का मुंह खुला हुआ है। और जब आप इसको और हीट करोगे तो यहां से एन एच टू।
यहां से NH2 और यहां से एक हाइड्रोजन अमोनिया लेकर बाहर, तो यहां पर आपके पास में बचा बेंजीन रिंग CO, ये वाला, ये NH2 तो बाहर हो गया, ये बचा CO, ये रहा, और इसका एक हाइड्रोजन चला गया, तो यहाँ केवल बचा NH, तो ये NH ने इसको बीच में जोड़ लिया, यानी मुंह बंद हो गया, तो ये थैले से थैली हो गया, यानी थैलीमाइड हो गया। भाई इसको याद रखने का तरीका बताया, it becomes your phthalimide, easy. चलिए अगली chemical reaction is HVZ, बोले तो Hell Volhard, Hell Volhard Zelinsky reaction. Hell Volhard Zelinsky reaction के अंदर बच्चों क्या होता है, सिंपल सी बात होती है, वो कार्बोक्सिलिक एसिड जिनके पास में अल्फा पोजीशन पर हाइड्रोजन होता है, that is replaced by halogen. यहां पर हम क्या बोलेंगे, alpha hydrogen is replaced by halogen to give alpha halo carboxylic acid, to give alpha halo यानी अल्फा कार्बन पर हेलोजन का जुड़ना on the carboxylic acid to give alpha halo carboxylic acid. तो यहां पर हम देखा R C H two C O H पर जब मैंने हेलोजन का अटैक किया तो यहां से एक हाइड्रोजन इसके साथ एच एक्स बन के बाहर हो गया और दूसरा हेलोजन यहाँ अटैच होकर यहाँ दिखने लग गया। यहाँ पर हेलोजन क्लोरीन और ब्रोमीन हो सकता है। Now guys the next and the last chemical reaction is ring substitution. याद करो मैंने आपको कार्बोक्सिलिक एसिड के पहले यहां पर सिखाया था कि अगर आपके पास में कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप भी बेंजीन पर अटैच हो जाए तो carbon contains a positive charge, वो रिंग के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच लेगा और इस वजह से रिंग पर ortho para and ortho position पर you will observe the accumulation of positive charge. तो किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रोफाइल इसके ऊपर अटैक नहीं कर पाएगा on ortho and para position. तो यहाँ पर हमको वही चीज देखनी है, यहाँ पर हम वही चीज देखने वाले हैं। और यहाँ पर आप इस बात को ऑब्जर्व करोगे कि जब आपने कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 को H2SO4 के अंदर डाला तो जो आपका NO2 नाम का न्यूक्लियर इलेक्ट्रोफाइल निकला वो ना तो ऑर्थो पे गया ना तो पैरा पर गया, वो सीधे मेटा पर गया। सिमिलरली जब आपने यहाँ पर ब्रोमीन को डाला in presence of Lewis acid FeBr3, तो जो ब्रोमीन नाम का इलेक्ट्रोफाइल निकला वो भी मेटा पोजीशन पर गया। तो इस वजह से you will get meta substituted products. ठीक है, तो guys with this we have completed the chapter. मैंने आपका ये चैप्टर वन शॉट में बहुत इजीएस्ट टाइप से और बहुत स्मूथली कराया है। अब आपको इसके अंदर बस केवल और केवल एक ही चीज करनी है, वो है ढेर सारे क्वेश्चंस, ढेर सारे क्वेश्चंस लगाना। एंड जैसा मैंने आपसे कहा कि हमारी ये जो सीरीज चल रही है ये कंप्लीट हो जाने दो, उसके बाद में मैं आप लोगों के लिए एक बहुत डिटेल में और बहुत अच्छी पीवाईक्यू सीरीज लेकर आऊंगा। तो that we will do, but that is for now guys. Thank you so much for joining. I hope आपको मेरा आज का ये लेक्चर बहुत क्रिस्प और बहुत बढ़िया लगा होगा एंड, uh, आप लोगों का एक बहुत स्मूथ रिवीजन हो गया होगा, क्योंकि we are doing it for revision only. जनवरी में आपका जेई है तो रिवीजन हमारा हो चुका है, तो आई होप आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी। अब इसके अंदर कोई परेशानी नहीं रही होगी। अब आपसे मिलता हूं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care, keep watching, keep rocking, don't forget to like, share and subscribe Vedantu JEE Made Ejee 2.0। खुद भी पढ़ो, दोस्तों के साथ भी शेयर करो, और अगर कोई तकलीफ आ रही हो तो कमेंट सेक्शन में लिखो यार, क्योंकि मैं कमेंट सेक्शन पढ़ता हूं और आपके प्रॉब्लम्स को वहीं पर बैठकर सॉल्व करता हूं। तो मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, hasta la vista, keep rocking, keep watching, bye bye.